बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Maths class 9 unit number 4 factorization. आज हम करेंगे exercise 4.2। इससे पहले मैं आपको exercise 4.1 करवा चुकी हूँ। उसके अलावा मैंने आपको यूनिट नंबर 1, यूनिट नंबर 2 और यूनिट नंबर 3 के तमाम क्वेश्चंस करवाए हैं, तमाम एक्सरसाइजेस करवाई हैं। अगर आपने इनमें से किसी भी एक्सरसाइज का कोई क्वेश्चन देखना हो तो आप maths class 9 की प्लेलिस्ट में विजिट कर लीजिएगा। मैंने हर सब्जेक्ट और क्लास की अलग प्लेलिस्ट बनाई है। आपको जिस सब्जेक्ट की भी वीडियो देखनी हो आप उस सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट के अंदर विजिट कर लिया कीजिए, आपको बहुत आसानी से वीडियो मिल जाएगी। अब हम exercise 4.2 करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है फैक्टराइज द फॉलोइंग। हमें ये चार क्वेश्चन दिए, हमें इनको फैक्टराइज करना है। इस एक्सरसाइज के अंदर आप एक नया मेथड सीखेंगे फैक्टराइजेशन का, वो है कंप्लीटिंग स्क्वायर, जो आपने exercise 4.1 में नहीं सीखा। तो हम इसे करना स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि आप कैसे पहचानेंगे कि इस क्वेश्चन के अंदर आपने कंप्लीटिंग स्क्वायर करना है। किसी भी क्वेश्चन को पहचानने के लिए बहुत आसान तरीका है। देखिए ये जो वैल्यू होती है ना, ये ए होती है और ये बी होती है। अगर हम इसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करें, आपको स्क्वायर का फॉर्मूला पता है, A square plus two A B plus B square किसके बराबर होता है, A plus B whole square के बराबर होता है। अगर हम इसके ऊपर ये स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करें, यानी इसको इस फॉर्म में लेकर आए, इसके ऊपर ये स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करके देखते हैं। ये ए फोर है, ए फोर का जब हम स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू ये फॉर्मूले का आएगा, यहाँ पे हमें ए मल्टीप्लाई बाय बी लिखना है, प्लस यहाँ पे बी स्क्वायर लिखना है। बी हमारे पास क्या है, एक्स फोर, यानी एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। हमने एक्स फोर की जगह एक्स स्क्वायर का स्क्वायर कर दिया। अब ये ए हमारे पास है ए स्क्वायर और बी हमारे पास है एक्स स्क्वायर। ये हो गया ए फोर, ये हो गया एक्स फोर, लेकिन इसके मिडिल वैल्यू क्या आ रही है, plus two A square X square. जबकि इसके अंदर देखें ए फोर तो है, एक्स फोर भी है, लेकिन मिडिल वैल्यू क्या है, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर। तो इसकी मिडिल वैल्यू इस क्वेश्चन से मैच नहीं हो रही। जब हम किसी क्वेश्चन पे स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करें और उसकी मिडिल वैल्यू मैच नहीं आए, सेम नहीं आए, तो फिर हम उसे कंप्लीटिंग स्क्वायर से सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन को हम कंप्लीटिंग स्क्वायर से सॉल्व करते हैं। ये तो मैंने आपको रीजन बता दी कि हम क्यों कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे। अब कंप्लीटिंग स्क्वायर किस तरह करेंगे उसका प्रॉपर मेथड मैं आपको शुरू से करना सिखाती हूँ। तो हम क्वेश्चन नंबर 1 का question 1 स्टार्ट करेंगे। इसको सबसे पहले हम अरेंज करेंगे। ये जो ए फोर है ये लिख लेते हैं। ये जो इसकी मिडिल वैल्यू है, इस मिडिल वैल्यू को हम लास्ट में ले जाएंगे। तो ये पहले हम लिख लेंगे प्लस एक्स फोर और ये मिडिल वैल्यू क्या है, plus A square X square. इस मिडिल वैल्यू को हम अगले स्टेप में भी लास्ट में ही लिखेंगे, ठीक है। इसको हमने ब्रैकेट दे दिया। अब इसके ऊपर हम स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। स्क्वायर का फॉर्मूला आप सबको पता है, ये अब ए है और ये बी है, तो ए पे भी होल स्क्वायर कर देंगे, यानी ए फोर का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर का स्क्वायर प्लस टू फॉर्मूले का। यहाँ पे हमें लिखना है ए और बी। ए क्या है हमारे पास है, ए स्क्वायर, और बी क्या हमारे पास है, एक्स फोर है, तो एक्स फोर का होल स्क्वायर कर देंगे, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे बी क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर। आपको पता है ना कि हम यहाँ पे ए और बी जो इसके ब्रैकेट के अंदर होते हैं वो लिखते हैं ना।
इसको हम कर देते हैं ब्रैकेट में क्लोज। इसको देखते हैं अब हम, इसके अंदर मिडिल वैल्यू क्या आ रही है, two a square x square, और यहाँ पे क्या मिडिल वैल्यू है, यहाँ पे कोई मिडिल वैल्यू नहीं है, ठीक है। इसका मतलब है हमें इसकी मिडिल वैल्यू को ख़त्म करना होगा। इसकी मिडिल वैल्यू क्या है, plus two a square x square, तो हम इसका ऑपोजिट लिख देंगे minus two a square x square. क्या लिख देंगे, minus two a square x square हमने लिख दिया। क्योंकि इसकी मिडिल वैल्यू कुछ भी नहीं थी तो plus two a square x square का हमने इनवर्स यानी minus two a square x square लिख दिया। अगर यहाँ प्लस होता है तो हम यहाँ माइनस में लिखते हैं, यहाँ माइनस में होता है तो प्लस में लिख देते हैं, वरना बिल्कुल सेम वैल्यू को हम सिर्फ साइन इनवर्स करके लिख देते हैं, ठीक है। अब ये हमारा a four plus x four की जगह पूरी वैल्यू आ गई। ये जो हमारी ये वाली वैल्यू थी ना, अब इसके बाद हम ये वाली वैल्यू लिख लेते हैं। लास्ट में हम ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर की वैल्यू लिख लेते हैं, ठीक है। इसको हम मेंशन कैसे करेंगे, इसको हम मेंशन ऐसे करेंगे, हम इसके अंदर लिखेंगे adding and subtracting two a square x square, ठीक है। यहाँ पे हम क्या मेंशन करेंगे, हम लिखेंगे हमने two a square x square को ऐड भी करा है और सब्ट्रैक्ट भी करा है, तो हम क्या लिखेंगे, adding and subtracting two a square x square, ठीक है। हमने two a square x square को ऐड भी करा है और सब्ट्रैक्ट भी करा है।
ये एडिंग और सब्ट्रैक्टिंग वाली लाइन आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करने के बाद नीचे वाली लाइन में लिखिएगा, मैंने गलती से ऊपर लिखा है, आप नीचे लिखिएगा।
ये परफेक्ट स्क्वायर हो गया क्योंकि हमने इसकी मिडिल वैल्यू को अपोजिट लिख दिया है, तो अब ये हो गया परफेक्ट स्क्वायर। तो हम इसका फॉर्मूला क्लोज कर देंगे। फॉर्मूला क्लोज करने में क्या होगा, ये वाला ए स्क्वायर लेंगे, ये प्लस लेंगे और ये एक्स स्क्वायर लेंगे और इसका कर देंगे होल स्क्वायर। ये हमने कर दिया a plus b whole square, ठीक है। स्क्वायर का फॉर्मूला क्लोज कर दिया है क्योंकि ए स्क्वायर भी टू टाइम है और ये एक्स स्क्वायर भी टू टाइम है। हमने करा a square plus x square का होल स्क्वायर। अब हमारे पास देखें, यहाँ पे हमारे पास है minus two a square x square plus one a square x square, plus minus minus होता है तो minus two a square x square में से जब हम one a square x square को माइनस कर देंगे हमारे पास क्या आ जाएगा, minus one a square x square. हम क्या लिख देते हैं, माइनस वन लिखने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, वन लिखना जरूरी नहीं होता। इसमें से इसको माइनस कर दिया, हमारे पास आ गया minus a square x square, क्योंकि हम साइन जो है हमेशा बड़े का लिखते हैं, टू बड़ा था तो टू के साथ माइनस हमने माइनस लिख दिया, ठीक है, यहाँ तक आ गया। इसके बाद हम इसके ऊपर फॉर्मूला फाइव अप्लाई करेंगे। हम लिख देते हैं यहाँ पे अप्लाइंग फॉर्मूला फाइव। फॉर्मूला फाइव क्या होता है, a whole square minus b whole square किसके बराबर होता है, a plus b a माइनस बी के। ये भी आपने exercise 4.1 में सीखा हुआ है। अब ये हमारे पास ए है, इस पे तो होल स्क्वायर है, ये बी है, इस पे होल स्क्वायर नहीं है, इसको भी होल स्क्वायर कर देते हैं। हम लिखते हैं A square plus X square का whole square minus A X का भी होल स्क्वायर। हमने कर दिया A whole square minus B whole square, क्योंकि इस पे फॉर्मूला अप्लाई हो गया। तो अब हम इसको क्या लिखेंगे, A plus B A minus B की तरह लिखेंगे। ये ए है, ये बी है, तो ए को पूरा ऐसे ही लिख लेते हैं, ए प्लस बी लिख लेते हैं, A square plus X square, ये हमने ए लिख लिया। अब हमें बी को प्लस के साइन के साथ लिखना है। बी हमारा क्या है, ए एक्स, तो हम लिख लेंगे प्लस ए एक्स। ठीक है, ये हो गया हमारा ए प्लस बी। इसके बाद हमें लिखना है ए माइनस बी। ए हमारा पूरा क्या है, ए हमारे पास है A square plus X square, A square plus X square A लिख लिया। और ये जो बी है इसको हम एक बार माइनस के साइन के साथ लिख देंगे। ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया, इसको हम अरेंज कर देते हैं। ए स्क्वायर, ये जो प्लस ए एक्स है इसको हम मिडिल में लिख लेंगे प्लस एक्स स्क्वायर, और ये है A square minus A X plus X square. हमने मिडिल वैल्यू को मिडिल में लिख लिया और इनको अरेंज कर दिया। ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो देखें ये था आपकी बुक का मेथड, थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन आप जो दो तीन सवाल करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसका एक और इजी मेथड भी होता है, लेकिन क्योंकि आपकी नई बुक के अंदर यही मेथड सिखाया गया है इसलिए मैंने आपको ये मेथड सिखाया है। आपको भी चाहिए कि आपकी बुक में जो नए मेथड सिखाए जाते हैं ना, आप उनको फॉलो करें। इसके बाद हम इसका क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 भी बिल्कुल हम उसी तरह से करेंगे, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर भी स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो देखिए इसके मिडिल वैल्यू है प्लस बी स्क्वायर। अगर हम इसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो मिडिल वैल्यू आएगी प्लस टू बी स्क्वायर। तो इसका मतलब है ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। इसको परफेक्ट स्क्वायर करने के लिए हम कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको पहले अरेंज करेंगे। पहले हम ये लिख देते हैं बी फोर और ये प्लस वन पहले लिख लेंगे और ये जो मिडिल वैल्यू है इसको हम लास्ट में लिख देंगे, प्लस बी स्क्वायर हमने लास्ट में लिख दिया। अब इसको हम ऐसा करते हैं, इसको ब्रैकेट कर देते हैं कि हम इसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। इसको हम छोड़ देंगे, सिर्फ इस पर अप्लाई करेंगे। तो B four plus one, B four क्या है, ए है, और वन क्या है, बी है। ए के ऊपर भी होल स्क्वायर कर देंगे और बी के ऊपर भी होल स्क्वायर कर देंगे। बी फोर का होल स्क्वायर क्या बन जाएगा, बी स्क्वायर का स्क्वायर प्लस टू हम लिखेंगे फॉर्मूले का, और यहाँ हम क्या लिखेंगे, यहाँ हमें ए मल्टीप्लाई बाय बी लिखना है। ए हमारे पास क्या है, बी स्क्वायर है, और बी क्या है हमारे पास, बी है वन। यहाँ पे हमें क्या करना है, बी का स्क्वायर करना है, यानी वन का होल स्क्वायर करना है। ठीक है, इसको हम ब्रैकेट कर देते हैं। ये हमने बी फोर प्लस वन को स्क्वायर के फॉर्मूले से ओपन कर लिया। अब इसको देखें, इसके मिडिल वैल्यू क्या आ रही है, इसकी मिडिल वैल्यू आ रही है two B square, two B square इसकी मिडिल वैल्यू आ रही है, जबकि इसकी मिडिल वैल्यू क्या है, इसके पास कोई मिडिल वैल्यू नहीं है। इसका कंप्लीटिंग स्क्वायर करने के लिए जो भी मिडिल वैल्यू आई है उसका हम इनवर्स लिख देंगे। मिडिल वैल्यू हमारे पास आई है plus two B square, inverse हो जाएगा माइनस टू बी स्क्वायर। फिर उसके बाद ये था प्लस बी स्क्वायर, ये हमने प्लस बी स्क्वायर यहाँ पे उतार लिया। यहाँ पे हम मेंशन करेंगे कि हमने क्या करा है, by adding and subtracting. और क्या हमने इसमें ऐड और सब्ट्रैक्ट करा है वही हम लिखेंगे। हमने इसमें टू बी स्क्वायर को ऐड करा है और टू बी स्क्वायर को ही सब्ट्रैक्ट करा है, टू बी स्क्वायर, ठीक है, ये हमने इसके अंदर मेंशन कर दिया। अब हमने इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर के फॉर्मूले से परफेक्ट स्क्वायर बना दिया है। तो इसका फॉर्मूला अब हम क्लोज कर सकते हैं। फॉर्मूला क्लोज करने का तरीका क्या होता है, ये जो हमारे पास ए की वैल्यू होती है ना ब्रैकेट के अंदर हम ये लेते हैं, ये प्लस का साइन लेते हैं और ये बी की वैल्यू लेते हैं। ए हमारे पास क्या है, बी स्क्वायर, ये प्लस लेंगे और बी की वैल्यू क्या है वन, हमने वन ले लिया और हमने इसको कर देंगे होल स्क्वायर, क्योंकि बी स्क्वायर भी देखें टू टाइम है और वन भी टू टाइम है, यानी बी स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर हमने लिख दिया। अब इस तरफ जो है इस वैल्यू को सॉल्व करते हैं, माइनस टू बी स्क्वायर है और ये प्लस बी स्क्वायर है। माइनस टू बी स्क्वायर में से वन बी स्क्वायर को माइनस कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा माइनस बी स्क्वायर, क्योंकि हम साइन हमेशा बड़े का लिखते हैं, माइनस बी स्क्वायर। अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे फॉर्मूला फाइव। यहाँ हम लिख देते हैं अप्लाइंग फॉर्मूला फाइव। फॉर्मूला फाइव क्या है, A whole square minus B whole square is equals to A plus B और ए माइनस बी। ये हमने फार्मूला फाइव लिख दिया। इसके ऊपर फार्मूला फाइव अप्लाई करेंगे तो ए पे तो होल स्क्वायर हुआ हुआ है, बी पे भी होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। बी स्क्वायर प्लस वन, ये हमारा ए है, इस पे होल स्क्वायर हुआ हुआ है, माइनस बी जो है हमारा बी है, इसको भी हम होल स्क्वायर कर देते हैं। अब इसके ऊपर फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। ये ए है, ये बी है, ए को हम ऐसे ही लिखेंगे, बी को एक बार प्लस के साइन के साथ और एक बार माइनस के साइन के साथ लिख लेंगे। बी स्क्वायर प्लस वन, ए ऐसे ही उतार लिया हमने। ये जो बी की वैल्यू है इसको हमने एक बार प्लस के साइन के साथ लिख देना है। ये हो गया हमारा ए प्लस बी। अब हमें करना है ए माइनस बी। ए क्या है हमारे पास है, ए है बी स्क्वायर प्लस वन। ये हमने ए की वैल्यू लिख ली, बी की वैल्यू हमारे पास बी ही है, तो हम इसको एक बार माइनस के साइन के साथ लिख लेंगे, ठीक है। इसको अरेंज कर देते हैं, B square plus B plus one, middle value को हमने मिडिल में लिख दिया। इसी तरह B square minus B plus one, ठीक है। ये हमारे पास सॉल्व हो गया, क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री है A eight plus A four X four plus X eight. तो इसको भी बिल्कुल हम उसी तरह करेंगे, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो उसमें हमारे पास मिडिल वैल्यू आएगी plus two A four X four, जबकि इसके अंदर क्या है ए फोर एक्स फोर है, तो इसलिए इसको भी हम कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे। सबसे पहले अरेंज कर लेते हैं, ए एट और एक्स एट को पहले लिख लेते हैं, ए एट लिखेंगे प्लस एक्स एट लिख देंगे, मिडिल वैल्यू को हम लास्ट में लिख देंगे plus A four X four, ठीक है। अब ये जो हमने इनको अरेंज किया था ना, इसको हम ब्रैकेट करके क्लोज कर देंगे, इसको हम एक ब्रैकेट में कर देंगे, इसके ऊपर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे स्क्वायर का, यानी ये ए हो गया और ये बी हो गया, यानी ए एट का क्या बन जाएगा, फोर टू ज़ा एट, ए की पावर फोर और उसका होल स्क्वायर कर दिया, प्लस टू फॉर्मूले का लिखेंगे और यहाँ ब्रैकेट में क्या आएगा, यहाँ पर आएगा ये ए फोर और बी की वैल्यू हम देखते हैं, बी की वैल्यू क्या है, एक्स एट है, तो एक्स एट का होल स्क्वायर क्या बन जाएगा, फोर मल्टीप्लाई बाय टू, ठीक है, फोर टू ज़ा एट होता है ना, एक्स एट की जगह हम लिख देंगे फोर और उसके ऊपर स्क्वायर कर देंगे। यहाँ पे क्या आएगा, बी आना है, बी क्या हमारे पास है, एक्स फोर है, यहाँ पे लिख देते हैं हम एक्स फोर। अब ये देखें इसकी मिडिल वैल्यू आ गई two A four X four, जबकि इसके पास मिडिल वैल्यू क्या है, इसके पास कोई मिडिल वैल्यू नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका हमें इन्वर्स लिखना पड़ेगा ताकि हमारा ये इससे मैच हो जाए, परफेक्ट स्क्वायर हो जाए। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर करने के लिए हम plus two A four X four का इन्वर्स लिखेंगे, minus two A four X four, ठीक है। तो ये हमने A eight plus X eight का सॉल्यूशन कर दिया। अब इसके बाद जो है plus A four X four बाकी है, वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, plus A four X four. इसको हम क्या करते हैं, ब्रैकेट कर देते हैं। हमने इसका कंप्लीटिंग स्क्वायर कर दिया, क्योंकि जो इसकी मिडिल वैल्यू थी उसका हमने इन्वर्स लिख दिया। इसका मतलब है कि अब ये कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया। इसका फॉर्मूला क्लोज कर देते हैं। ये हम लेंगे ए फोर, ये वाला प्लस लेंगे और ये एक्स फोर लेंगे, ठीक है, और इसका कर देंगे होल स्क्वायर। ये इसका फॉर्मूला क्लोज हो गया। अब यहाँ पे देखें minus two A four X four है और plus A four X four है, तो minus two A four X four में से plus one A four X four को माइनस कर देंगे। क्या आ जाएगा, minus one A four X four, minus one को लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम लिख लेंगे ए फोर एक्स फोर। अब इसके बाद हम इसके ऊपर फार्मूला फाइव अप्लाई करेंगे। अप्लाइंग फार्मूला, कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे A whole square minus B whole square, किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है A plus B A minus B के, ठीक है। अब ए ये है हमारे पास और ये बी है, ए पे तो होल स्क्वायर हुआ हुआ है, बी पे होल स्क्वायर कर देते हैं। A four plus X four पे whole square minus A four X four का होल स्क्वायर कर देंगे, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर हो गया। ये ए है, ये बी है, A whole square minus B whole square हो गया। तो फॉर्मूला ओपन करेंगे, A plus B A minus B, A पूरा ऐसे ही लिख लेंगे। ए हमारे पास क्या है, ए हमारे पास ए फोर प्लस एक्स फोर। अब बी हम प्लस के साइन के साथ लिखेंगे, बी हमारे पास है ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो हम लिख लेते हैं plus A square X square. ये हमने ए प्लस बी लिख दिया। इसके बाद हम लिखेंगे ए माइनस बी, ए हमारे पास है A four plus X four, ये पूरी ए की वैल्यू लिख दी। अब हमें लिखना है माइनस बी, बी हमारे पास है ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर, हम लिखेंगे minus A square X square, ये हमने लिख दिया A plus B A minus B. अब इसके ऊपर हम दोबारा स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे, इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। तो अब इसके ऊपर हम दोबारा स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। A four plus X four को हम इस तरह सेपरेट कर देते हैं और plus A square X square को ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। ये इस तरह हो गया, इसको हम ऐसे ही उतार लेंगे। A four plus x four minus a square x square. Minus वाला जो है ना इसको हम ऐसे उतार लेंगे, जो प्लस वाला है इसके ऊपर हम दोबारा परफेक्ट स्क्वायर अप्लाई करेंगे, ठीक है, माइनस वाले पे नहीं करेंगे। अब ये देखिए ये मिडिल वैल्यू हमने साइड में लिख दी और इसको हमने एक ब्रैकेट में क्लोज कर दिया, तो इसके ऊपर फार्मूला अप्लाई करते हैं, वही स्क्वायर का फार्मूला अप्लाई करेंगे। ए फोर का क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर का स्क्वायर प्लस टू फार्मूले का, यहाँ पर आएगा ए स्क्वायर, यहाँ पर क्या आना है, यहाँ बी स्क्वायर आना है। बी हमारे पास क्या है, एक्स फोर है, यानी एक्स फोर का हो जाएगा एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसको देखें तो इसके अंदर मिडिल वैल्यू आ रही है two a square x square, इसके पास मिडिल वैल्यू क्या है, कोई मिडिल वैल्यू नहीं है, तो plus two a square x square का इन्वर्स हो जाएगा minus two a square x square, और ये जो plus a square x square ये भी हम इसके साथ ही उतार लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा, ये देखें इस पूरे की जगह पे ये आ गया, इसको ऐसा करते हैं एक ब्रैकेट में कर देते हैं, और ये जो हमारे पास ये वैल्यू है ना इसको हम यहाँ साइड में ऐसे ही लिखेंगे, a four minus a square x square plus x four. थोड़ा सा इसको ना इस साइड से कीजिएगा ताकि ये यहाँ पे पूरा आ जाए। ये हमने ये वैल्यू ऐसे ही उतार ली है। इसको सॉल्व करते हैं। ये अब हमारा कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया क्योंकि हमने इसका जो मिडिल वैल्यू थी उसका इन्वर्स यहाँ लिख दिया। हमने इसके अंदर two a square x square को ऐड भी कर लिया और सब्ट्रैक्ट भी कर लिया। यहाँ हम लिख देते हैं कि हमने क्या करा है, by adding and subtracting two a square x square, ये हमने मेंशन कर दिया है। यहाँ भी हमें मेंशन करना चाहिए था, मैं यहाँ भूल गई, यहाँ भी मेंशन करिएगा, ठीक है, मैं अभी लिख दूंगी ऊपर यहाँ पे। तो इससे क्या हुआ, ये कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया। तो इसका फॉर्मूला क्लोज कर देते हैं। इसका फॉर्मूला क्लोज करके क्या आ जाएगा, ये ए स्क्वायर लेंगे, ये वाला प्लस का साइन यहाँ लेंगे और ये जो एक्स स्क्वायर है ये ले लेंगे। इसको कर दिया हमने होल स्क्वायर, ठीक है। इस पूरे की जगह पे हमने इसको फॉर्मूला क्लोज कर दिया। अब ये minus two a square x square में से plus one a square x square को माइनस करेंगे, हमारे पास आ जाएगा minus a square x square, ठीक है। इस पूरे की जगह पे देखें ये इतना सा सॉल्व हो गया। अब ये जो ये है ना, ये यहाँ पे इसको हम अलग से उतार लेंगे। यहाँ पे a four minus a square x square plus x four, ये जो है साथ में हम उतारते हुए चलेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। इसके ऊपर फिर हम फार्मूला फाइव अप्लाई कर देंगे। ये a square plus x square का होल स्क्वायर, इस पे तो होल स्क्वायर है, इसके ऊपर भी होल स्क्वायर कर देंगे, ए एक्स पे होल स्क्वायर। अब ये हो गया हमारा a whole square minus b whole square. ज़रूरी नहीं है कि आप इसके अंदर ये हर जगह पे लिखें कि आप फार्मूला फाइव अप्लाई कर रहे हैं, बस आप डायरेक्ट अप्लाई कर दीजिए। अब ये a square plus x square a है और ये बी है, ए एक्स जो है ये बी है। ए की वैल्यू हम ऐसे ही लिखेंगे, बी की वैल्यू को एक बार प्लस के साथ एक बार माइनस के साथ लिखेंगे। A square plus x square plus a x, ठीक है, और A square plus x square minus a x, और ये जो है ना a four minus a square x square plus x four हमने उतार लिया। ये यहाँ पे भी उतारेंगे, यहाँ पे a four minus a square x square plus x four, ये हर स्टेप पे नीचे साथ साथ जाएगा ना। अब ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया, इसको थोड़ा सा और अरेंज कर लेते हैं। A square plus a x plus x square, middle value को हमने मिडिल में लिख दिया, a square minus a x plus x square, a four minus a square x square plus x four. ये याद रखिएगा कि जब आपके पास ये सॉल्यूशन आया था, आपने प्लस वाली वैल्यू जिसकी मिडिल वैल्यू प्लस में थी उसके ऊपर तो दोबारा कंप्लीटिंग स्क्वायर करा है, जिसकी माइनस में थी उसके ऊपर कंप्लीटिंग स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई नहीं करा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जब हमने plus two a four x four को ऐड भी करा और सब्ट्रैक्ट भी करा, मैं यहाँ लिखना भूल गई थी, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ठीक है, adding and subtracting two a four x four, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर है z eight plus z four plus one, इसको भी हम बिल्कुल इसी तरह करेंगे, जेड एट लिखेंगे हम, जेड एट और प्लस वन लिख लेंगे, और ये जो प्लस जेड फोर है इसको हम लास्ट में लिख देंगे। जेड एट प्लस वन को हम कर देंगे ब्रैकेट क्लोज, क्योंकि हमें इसके ऊपर फॉर्मूला अप्लाई करना है। जेड एट प्लस वन पे जब हम फॉर्मूला स्क्वायर का अप्लाई करेंगे, जेड एट का क्या होल स्क्वायर हो जाएगा, जेड एट की जगह हम लिखेंगे z four whole square plus two फॉर्मूले का लिखेंगे। यहाँ हमें लिखना है A multiply by B, A हमारे पास क्या है जेड फोर है, और बी क्या है हमारे पास, बी है वन, और फिर यहाँ पे हम करेंगे प्लस बी का होल स्क्वायर। हमने कर दिया a square plus two a b plus b square, इसको हम ब्रैकेट में कर, क्लोज कर देते हैं। अब इसके अंदर मिडिल वैल्यू देखें क्या आई है, हमारे पास मिडिल वैल्यू आई है टू जेड फोर, और यहाँ पे मिडिल वैल्यू कुछ भी नहीं है। कंप्लीटिंग स्क्वायर करने के लिए जो भी मिडिल वैल्यू आई है उसका हम इन्वर्स लिख देंगे। हमारे पास मिडिल वैल्यू आई है प्लस टू जेड फोर, हम लिख देंगे माइनस टू जेड फोर, और ये जो प्लस जेड फोर था ये भी हम यहाँ पे साइड में उतार लेंगे। हमने इसके अंदर टू जेड फोर को ऐड भी कर दिया और सब्ट्रैक्ट भी कर दिया। यहाँ पे हम लिख देते हैं adding and subtracting two Z four, ये आप यहाँ पे ऊपर लिख लीजिएगा। अब हमने इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर के मेथड से परफेक्ट स्क्वायर बना दिया, तो इसका फॉर्मूला क्लोज हो जाएगा। हम ये जेड फोर लेंगे, ये वाला प्लस लेंगे और ये वन लेंगे और इसको कर देंगे होल स्क्वायर। ये समझ लीजिए कि ये जो भी हमने इसका ए की वैल्यू होती है ये हम यहाँ लेते हैं, ये प्लस का साइन लेते हैं, जो बी की वैल्यू होती है यहाँ लेते हैं और उसका होल स्क्वायर कर देते हैं। अब ये माइनस टू जेड फोर में से हम वन जेड फोर को माइनस कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा माइनस जेड फोर, ठीक है, टू में से वन गया वन। ये हमारा ए है और ये बी है। ए पे तो होल स्क्वायर है, बी पे नहीं है, हम बी पे भी होल स्क्वायर कर देते हैं। जेड फोर प्लस वन पे होल स्क्वायर है, माइनस जेड फोर पे जब हम होल स्क्वायर करेंगे हम कर देंगे जेड स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है। अब ये A whole square minus B whole square हो गया। चाहे तो आप लिख लें फॉर्मूला, ज़रूरी नहीं है लिखना, लेकिन लिख लें तो अच्छी बात है। A whole square minus B whole square किसके बराबर है, A plus B A minus B के। ये ए है, ये बी है, तो A whole square minus B whole square हमने कर दिया। अब हमें करना है ए प्लस बी और ए माइनस बी। ए को पूरे को हम ऐसे लिख लेते हैं जेड फोर प्लस वन और जेड स्क्वायर हमारा बी है, तो इसको हम एक बार प्लस से एक बार माइनस से लिखेंगे, प्लस जेड स्क्वायर, ये हो गया ए प्लस बी। अब हमें करना है ए माइनस बी। ए हमारे पास है जेड फोर प्लस वन और बी हमारे पास है जेड स्क्वायर, इसको हम लिखेंगे एक बार माइनस के साइन के साथ। ये हो गया हमारे पास Z four plus one plus Z square, Z four plus one minus Z square. अब ये जेड फोर प्लस वन जो है इसको हम ब्रैकेट में कर देते हैं और प्लस जेड स्क्वायर को साइड में कर देते हैं। जिसमें प्लस की वैल्यू है उसको हम दोबारा से कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे और माइनस वाले को हम ऐसे ही उतार लेंगे। जेड फोर ये minus Z square plus one, इसकी मैंने सिर्फ तरतीब सही करी है, मिडिल वैल्यू को मिडिल में लिख दिया है, ठीक है। इसके ऊपर हम फिर कंप्लीटिंग स्क्वायर का फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो हम यहाँ लिख देंगे, इसके अंदर हम क्या ऐड करेंगे, एडिंग एंड सब्ट्रैक्टिंग। तो हम इसके अंदर क्या ऐड और सब्ट्रैक्ट करेंगे वो हम इसको अप्लाई करके देखेंगे तभी हमें पता चलेगा। तो इसके ऊपर जब हम करते हैं जेड फोर प्लस वन के ऊपर हम फॉर्मूला ओपन करते हैं तो क्या बन जाएगा, जेड फोर प्लस वन का जेड स्क्वायर का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू फॉर्मूले का आएगा, यहाँ पे आएगा जेड स्क्वायर, यहाँ पे हमें बी की वैल्यू लिखनी है, बी हमारे पास क्या है वन है, तो वन पे यहाँ पे कर देते हैं होल स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा वन। अब इसकी मिडिल वैल्यू हमारे पास आ गई two Z square, two Z square का हम इनवर्स लिखेंगे माइनस टू जेड स्क्वायर, ठीक है। और ये जो प्लस जेड स्क्वायर है ये हम साथ में उतार लेंगे, इसको हम कर देते हैं ब्रैकेट में, और ये जो पूरा ब्रैकेट है ये हम यहाँ पे साथ में उतार लेते हैं, Z four minus Z square plus one, ठीक है। अब ये जो है हमारा कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया, इसको हम फॉर्मूला क्लोज कर देते हैं। ये वाला हम जेड स्क्वायर लेंगे, जो भी ब्रैकेट के अंदर होता है ना वो लेते हैं सिर्फ जेड स्क्वायर, ये वाला साइन लेते हैं, अगर यहाँ माइनस होता है तो हम यहाँ माइनस लेते हैं, प्लस लिया और ये, ये जो बी है हमारे पास है, बी की वैल्यू वन, वन लेंगे, इसका होल स्क्वायर कर देंगे। अब ये माइनस टू जेड स्क्वायर में से हम वन जेड स्क्वायर को माइनस करेंगे, हमारे पास आ जाएगा माइनस जेड स्क्वायर, और ये जो वैल्यू है Z four minus Z square plus one को हम ऐसे ही उतार लेंगे। ये हमारे पास है ए और ये है बी, इसके ऊपर हम फार्मूला फाइव अप्लाई कर देते हैं। जेड स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर ये हो गया ए होल स्क्वायर माइनस ये बी है, इसको भी हम होल स्क्वायर कर देते हैं, और ये जो वैल्यू है इसको हम ऐसे ही उतार लेते हैं, Z four minus Z square plus one को ऐसे ही उतार लेते हैं। ये हमारा बन गया A whole square minus B whole square, ये हमारा फार्मूला फाइव अप्लाई हो गया। इसको हम फार्मूला फाइव को ओपन कर लेते हैं, हम लिखेंगे A plus B A minus B. A की वैल्यू क्या है जेड स्क्वायर प्लस वन, पूरा जेड स्क्वायर प्लस वन लिखा, और बी हमारे पास है जेड, इसको हम लिख लेंगे प्लस जेड। एक दफ़ा हम बी को प्लस के साथ लिखेंगे दोबारा हम करेंगे ए माइनस बी, ए हमारे पास है जेड स्क्वायर प्लस वन और बी हमारे पास है जेड, इसको हम लिख लेंगे माइनस के साइन के साथ minus z, z four minus z square plus one ऐसे ही उतार लिया। अब ये हमारा क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया, इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं। हम लिखेंगे z square plus z plus one, middle value को हमने मिडिल में लिख दिया। इसी तरह z square minus z plus one ये हमने अरेंज कर दिया। Z four minus z square plus one ये हमने पहले ही अरेंज कर लिया था तो ये अरेंज ही है, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर 1 के 4 क्वेश्चन थे, हमने 4 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 में भी हमें फैक्टराइज करना है, इसके अंदर भी हमें कंप्लीटिंग स्क्वायर करना है। क्वेश्चन नंबर 2 का क्वेश्चन 1 है एक्स फोर प्लस फोर वाई फोर। इस क्वेश्चन को देखकर हम बहुत आसानी से पहचान लेते हैं कि इसके अंदर कंप्लीटिंग स्क्वायर होना है। अगर मिडिल वैल्यू गिवन ना हो और दोनों वैल्यूज के दरमियान में प्लस हो तो हम हमेशा उसे कंप्लीटिंग स्क्वायर से ही सॉल्व करते हैं। सबसे पहले ऐसे करते हैं, इन दोनों को अलग-अलग हम स्क्वायर करके लिख लेते हैं। एक्स फोर की जगह हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर का स्क्वायर प्लस फोर वाई फोर की जगह टू वाई स्क्वायर का स्क्वायर, यानी देखिए फोर वाई फोर की जगह हम लिख सकते हैं ना टू वाई स्क्वायर का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो फोर वाई फोर आएगा। अब देखें दोनों वैल्यूज के ऊपर स्क्वायर आ गया, ए है और ये बी है, ए पे भी स्क्वायर है और बी पे भी स्क्वायर है और इन दोनों के दरमियान में प्लस है, इसलिए हम इसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। A plus B whole square का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus two A B plus B square, यही हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। ये हमारा ए है और ये बी है। हमारे पास ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू हमारे पास है एक्स स्क्वायर, तो हम लिख देंगे एक्स स्क्वायर का स्क्वायर प्लस टू फॉर्मूले का, यहाँ हमें ए मल्टीप्लाई बाय बी लिखना है। ए हमारे पास क्या है एक्स स्क्वायर और बी हमारे पास क्या है टू वाई स्क्वायर, बी की जगह हम टू वाई स्क्वायर लिख लेंगे, प्लस यहाँ बी स्क्वायर करना है, बी हमारे पास है टू वाई स्क्वायर, तो हम टू वाई स्क्वायर का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। ये हमने इसको फॉर्मूले से ओपन कर दिया। लेकिन अब इसके अंदर देखें तो मिडिल वैल्यू हमारे पास आ रही है टू टू ज़ा फोर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, और यहाँ पे हमारे पास कोई मिडिल वैल्यू नहीं है, इसलिए हम इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर से सॉल्व करेंगे। जो भी मिडिल वैल्यू हमारे पास आ रही है उसका हम इन्वर्स लिख देंगे। मिडिल वैल्यू हमारे पास आ रही है प्लस टू टू ज़ा फोर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, हम इसका इन्वर्स लिखेंगे minus four x square Y square, ठीक है। ये हमने इसकी मिडिल वैल्यू का इन्वर्स लिख दिया, कंप्लीटिंग स्क्वायर कर लिया। यहाँ पे हम लिखेंगे by adding and subtracting four x square Y square, ठीक है। अब क्योंकि हमने इसे कंप्लीटिंग स्क्वायर कर दिया है इसलिए हम इसके फॉर्मूले को क्लोज कर सकते हैं। फॉर्मूला क्लोज करेंगे, यहाँ से एक्स स्क्वायर लेंगे, ये प्लस लेंगे और ये टू वाई स्क्वायर लेके इसका होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये ए है और ये बी है। एक्स स्क्वायर ये वाला प्लस लिया, ये बी हमारे पास है two Y square, two Y square whole square, ये हमने इस पूरे का फॉर्मूला क्लोज कर दिया है। ये जो हमारे पास है minus four x square Y square, इसको हम यहाँ लिख लेते हैं Minus four x square y square हमने ऐसे ही उतार लिया। अब इसके ऊपर हम फार्मूला फाइव अप्लाई करेंगे। लिख देते हैं हम यहाँ पे भी अप्लाइंग फार्मूला। कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे? A whole square minus B whole square will be equals to A plus B A minus B. देखें ये ए है और ये बी है और इन दोनों के दरमियान में है माइनस। पहले हम इसको स्क्वायर कर लेते हैं। X square plus two y square whole square, इसके ऊपर तो स्क्वायर होया हुआ है लेकिन इसके ऊपर नहीं होया हुआ। बी की वैल्यू पे स्क्वायर करते हैं। फोर का स्क्वायर रूट क्या होगा? टू, एक्स स्क्वायर का एक्स और वाई स्क्वायर का वाई, टू एक्स वाई पे whole square. Four x square y square की जगह हमने लिख दिया two x y whole square. अब ये देखें फॉर्मूला इस पर अप्लाई हो गया, A square minus B square हो गया। तो अब हम इसका फॉर्मूला ओपन करेंगे A plus B A minus B से। ए को पूरे को ऐसे लिखेंगे, बी को एक बार प्लस के साइन के साथ और एक बार माइनस के साइन के साथ लिखेंगे। X square plus two y square, ये ए की वैल्यू हमने उतार ली और ये टू एक्स वाई बी है, बी हम एक दफ़ा प्लस से मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, plus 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 two x y. अब हम ए माइनस बी लिखेंगे, ये पूरा ए हमारे पास है x square plus two y square और बी की वैल्यू क्या है हमारे पास है plus two x y, plus minus minus two x y. एक बार हमने बी को प्लस से एक बार माइनस से लिख लिया। अब इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। X square plus two x y plus two y square, middle value को हमने मिडिल में लिख दिया। X square minus two x y plus two y square, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। एक्सरसाइज 4.2 के क्वेश्चन नंबर 2 का क्वेश्चन 2 है thirty six x four z four plus nine y four. दो वैल्यूज हैं और दोनों के दरमियान में प्लस है और इनकी मिडिल वैल्यू नहीं है, इसलिए हम इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे। देखिए इसके अंदर सबसे पहले जो है हम कॉमन निकालेंगे क्योंकि इसके अंदर से कॉमन निकल रहा है। थर्टी सिक्स का अगर हम मल्टीपल देखें नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स होता है और नाइन वन ज़ा नाइन, तो दोनों के पास नाइन कॉमन है तो हम नाइन कॉमन में निकाल लेंगे। सबसे पहला स्टेप इसका ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर हम नाइन कॉमन नहीं निकालेंगे तो हमारा आंसर ठीक नहीं आएगा। अब यहाँ पे देखें नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स था, नाइन कॉमन में चला गया, यहाँ बचा है four x four z four, तो यहाँ हम रिमाइंडर लिख लेते हैं four x four z four plus, और यहाँ पे हमारे पास क्या बच गया, यहाँ पे नाइन कॉमन में चला गया, वाई फोर बच गया, तो हम सिर्फ वाई फोर लिख लेंगे, ठीक है। ये हमने कॉमन और रिमाइंडर लिख दिए, कॉमन निकला नाइन और रिमाइंडर हमारे पास है four x four z four plus y four, ये हमारे पास रिमाइंडर है। अब ये जो हमारे पास वैल्यू है ना, नाइन को अब हम साइड में रखेंगे, इसको हम बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, ऐसे ही साइड में रखेंगे और इसके ऊपर अब हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे। तो इसका स्क्वायर रूट कर देते हैं पहले हम। Four x four z four का क्या हो जाएगा, फोर का हो जाएगा टू, एक्स फोर का हो जाएगा स्क्वायर और जेड फोर का हो जाएगा स्क्वायर और कर देंगे होल स्क्वायर, ठीक है। देखिए four x four z four का स्क्वायर रूट क्या होगा, two x square z square का whole square plus y four का क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर का स्क्वायर और ब्रैकेट क्लोज कर दिया हमने, ठीक है। ये हमारे पास हो गया फॉर्मूला। अब इसके ऊपर हम करेंगे स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई। स्क्वायर का फॉर्मूला जो अभी मैंने पीछे आपको लिख के बताया, यहाँ पे भी फिर लिख देती हूँ मैं, अप्लाइंग फॉर्मूला।
और हम फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे? A plus B whole square का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। A plus B whole square is equals to A square plus two A B plus B square. अगर हमारे पास दोनों वैल्यू के ऊपर स्क्वायर होता है, उनके दरमियान प्लस होता है, तो हम स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। 9 हम ऐसे ही साइड में रखेंगे और ये जो वैल्यू है इसके ऊपर हम स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। Two x square Z square हमारा ए है और वाई स्क्वायर हमारा बी है। ए पे भी होल स्क्वायर है, बी पे भी होल स्क्वायर है। अब हम इसके ऊपर ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। जहाँ पे ए होगा वहाँ पे हम two x square Z square लिखेंगे, जहाँ पे बी होगा वहाँ पे हम वाई स्क्वायर लिख देंगे, क्योंकि हमारा ए जो है वो है two x square Z square और बी है वाई स्क्वायर। तो जहाँ जहाँ ए है वहाँ हम लिखते हैं two x square Z square, A square करना है ना, तो two x square Z square का स्क्वायर हो गया, प्लस टू फॉर्मूले का है। उसके बाद हमने ए मल्टीप्लाई बाय बी करना है। ए हमारे पास है two x square Z square, two x square Z square और बी हमारे पास है वाई स्क्वायर, ठीक है। और फिर हमें करना है प्लस बी स्क्वायर, बी हमारे पास है वाई स्क्वायर, यानी हमें वाई स्क्वायर का स्क्वायर कर देना है। ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। और अब इसको देखें, इसकी मिडिल वैल्यू हमारे पास आ रही है टू टू ज़ा four x square Z square Y square, ठीक है, plus four x square Y square Z square, इसकी मिडिल वैल्यू आ रही है, जबकि क्वेश्चन में हमारे पास इसके अंदर कोई मिडिल वैल्यू नहीं है। तो हम इसके लिए, इसलिए हम इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे और हम इसकी मिडिल वैल्यू को इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। मिडिल वैल्यू हमारे पास आ रही है plus four x square Y square Z square, इसका इन्वर्स हम लिखेंगे minus four x square Y square Z square, ठीक है। ये हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर कर दिया। हम यहाँ पे मेंशन भी करेंगे बाय एडिंग एंड सब्ट्रैक्टिंग। क्या ऐड और सब्ट्रैक्ट किया हमने? ऐड और सब्ट्रैक्ट किया four x square Y square Z square, four x square Y square Z square, ठीक है, ये हमने मेंशन कर दिया। अब क्योंकि ये कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया तो इसलिए हम इसका फॉर्मूला क्लोज कर देंगे। 9 हम ऐसे ही साइड में लिखेंगे, ब्रैकेट देंगे और इसका फॉर्मूला यहाँ पे क्लोज करेंगे। फॉर्मूला क्लोज करने का तरीका आपने exercise 4.1 में सीखा हुआ है। ये ए लेंगे, ये बी लेंगे और उनके दरमियान ये प्लस का साइन लेंगे और इनका होल स्क्वायर कर देंगे। ए हमारे पास क्या है, two x square Z square plus लेंगे और ये बी हमारे पास है वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर लेंगे और इसका होल स्क्वायर कर देंगे। ये जो पूरा ओपन फॉर्मूला था इसको हमने क्लोज कर दिया स्क्वायर के फॉर्मूले में। यहाँ पे जो हमारे पास रिमेनिंग है ये है minus four x square Y square Z square, ये हम ऐसे ही नीचे उतार लेंगे, minus four x square Y square Z square और ये ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब ये दो वैल्यूज़ हैं, इसके ऊपर हम फार्मूला 5 अप्लाई करेंगे। 9 two x square Z square plus Y square, इसके ऊपर होल स्क्वायर पहले से ऐसे ही लिख लेते हैं और इसके ऊपर भी होल स्क्वायर कर देते हैं। अब ये हमारा ए है और ये बी है, अब ये बी के ऊपर भी होल स्क्वायर कर देंगे। 4 का स्क्वायर रूट होता है 2, एक्स स्क्वायर का होगा एक्स, वाई स्क्वायर का वाई, जेड का जेड, तो टू एक्स वाई जेड पे होल स्क्वायर हो गया।
इसका स्क्वायर रूट हमने लिख दिया। हमने four x square y square z square को स्क्वायर के फॉर्म में लिख दिया, टू एक्स वाई जेड का होल स्क्वायर। अब ये हमारा ए पे भी होल स्क्वायर हो गया, बी पे भी होल स्क्वायर हो गया, यानी फार्मूला फाइव अप्लाई हो जाएगा। जब ए पे भी स्क्वायर है, बी पे भी स्क्वायर है, उनके बीच में माइनस का साइन है, तो A plus B A minus B का फॉर्मूला अप्लाई होता है। तो हम ए की वैल्यू को ऐसे ही लिख लेंगे, two x square z square plus y square हमने ऐसे ही लिख लिया। और ये जो बी हमारे पास है टू एक्स वाई जेड, इसको हम एक बार प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे। इसके साथ वैसे कोई साइन नहीं है ना, इसका मतलब इसके साथ प्लस है, तो इसको हम बाहर समझेंगे, सपोज करेंगे कि बाहर प्लस है, तो plus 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 two x y z, ठीक है। सिंपल ये समझ लीजिए, आप ये सपोज करते हैं कि इस ब्रैकेट के बाहर एक बार प्लस है, एक बार माइनस है, तो जो ब्रैकेट के अंदर साइन होता है उसको उस बाहर के साइन से मल्टीप्लाई करते हैं। ब्रैकेट के अंदर कोई साइन नहीं है, यदि प्लस है, प्लस को प्लस से मल्टीप्लाई करा, plus two x y z आ गया। अब हम लिखेंगे ए माइनस बी, ए पूरा ऐसे ही उतारते हैं, two x square z square plus y square. अब बी को हमें एक बार माइनस के साइन से मल्टीप्लाई करना है, बी के साथ क्या है, प्लस है, plus minus minus two x y z. ये हमारे पास हो गया A plus B A minus B. Bracket close कर देते हैं, नाइन ऐसे उतारेंगे, कर्ली ब्रैकेट बनाएंगे, हम इसको अरेंज कर देंगे। वैसे ही आपका आंसर आ गया, लेकिन अरेंज करेंगे, इसकी मिडिल वैल्यू को मिडिल में लिख देंगे। तो हमारे पास ए है two x square z square, middle value है plus two x y z plus y square, ठीक है। ये हमारा अरेंज हो गया, इसको भी अरेंज कर देते हैं, two x square z square minus two x y z, middle value को मिडिल में लिख लिया, प्लस वाई स्क्वायर। ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर टू का क्वेश्चन थ्री है, four T four plus six twenty five. अब दो वैल्यूज हैं, दोनों के दरमियान प्लस है और दोनों पे स्क्वायर रूट हो सकता है, तो दोनों को स्क्वायर रूट करेंगे और कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे। फोर टी फोर का स्क्वायर रूट क्या होगा, टू टी स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है। आप टू टी स्क्वायर को टू टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर टी फोर, ठीक है। तो फोर टी फोर की जगह हमने लिख दिया टू टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। ये सब जो है ना बेसिक चीज़ें हैं, ये मैंने आपको एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन में सिखाई हुई है। तो फोर टी फोर की जगह हमने लिख दिया टू टी स्क्वायर का स्क्वायर, प्लस का साइन उतारेंगे। ट्वेंटी फाइव का अगर हम स्क्वायर करते हैं, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो सिक्स ट्वेंटी फाइव की जगह हम लिख देंगे ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव होल स्क्वायर, ठीक है। ये हमने इन दोनों का स्क्वायर रूट कर दिया। अगर दो वैल्यूज हैं, दोनों वैल्यूज के दरमियान प्लस है और दोनों पे स्क्वायर रूट हो सकता है, तो हम उसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला यूज करके उसे कंप्लीटिंग स्क्वायर से सॉल्व करते हैं। लिखते हैं हम अप्लाइंग फॉर्मूला। फॉर्मूला हम यूज करेंगे A plus B whole square is equals to A square plus two A B plus B square. ये हमारे पास है ए और ये है बी। इस फॉर्मूले में जहाँ जहाँ ए होगा वहाँ हम ए की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, जहाँ बी होगा वहाँ बी की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे। यानी ए स्क्वायर करना है, ए हमारे पास क्या है टू टी स्क्वायर का हम कर देंगे स्क्वायर प्लस टू ए बी करना है, प्लस टू लिखेंगे, ये ए है और ये बी है, ए को बी से मल्टीप्लाई करेंगे, two T square multiply by twenty five, ये हमने कर दिया टू ए बी प्लस, अब हमें बी स्क्वायर करना है, बी हमारे पास है ट्वेंटी फाइव, तो हमें ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर करना है। ये हमारा इसकी जगह पे फॉर्मूला ओपन हो गया। अब इसकी मिडिल वैल्यू देखें, इसकी मिडिल वैल्यू क्या है, two multiply by two T square multiply by twenty five, two two ज़ा फोर, फोर को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास आएगा हंड्रेड टी स्क्वायर। हमारे पास मिडिल वैल्यू आ रही है प्लस हंड्रेड टी स्क्वायर, क्योंकि इसमें कोई मिडिल वैल्यू नहीं है इसलिए हमें कंप्लीटिंग स्क्वायर करना पड़ेगा। तो जो मिडिल वैल्यू आ रही है उसको हम इन्वर्स साइन के साथ इसमें लिख देंगे। प्लस हंड्रेड टी स्क्वायर आ रही है, हम लिखेंगे माइनस हंड्रेड टी स्क्वायर। हमने इसमें क्या करा है, हमने इसमें ऐड और सब्ट्रैक्ट किया है हंड्रेड टी स्क्वायर को, तो हम इसमें लिख देते हैं इसको by adding and subtracting hundred T square. Hundred T square को हमने यहाँ ऐड करा और यहाँ सब्ट्रैक्ट करा, इससे ये कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया। क्योंकि ये कंप्लीटिंग स्क्वायर हो गया है इसलिए हम इसका फॉर्मूला बंद कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, हम करेंगे A plus B whole square. ये हमारे पास है टू टी स्क्वायर, ये वाला प्लस लिखेंगे और बी हमारे पास है twenty five, twenty five whole square. ये हमने कर दिया A plus B whole square minus hundred T square, हम यहाँ पे इसके साथ ही उतार लेंगे माइनस हंड्रेड टी स्क्वायर। लेकिन ये जो पूरा फॉर्मूला था ये क्लोज होके ये इतना छोटा सा बन गया और ये माइनस हंड्रेड टी स्क्वायर हमने साथ में उतार लिया। अब हम इसके ऊपर फार्मूला फाइव अप्लाई करेंगे। यहाँ हम मेंशन कर देते हैं अप्लाइंग फार्मूला, और कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे अब हम, अब हम यूज़ करेंगे A whole square minus B whole square will be equals to A plus B A minus B. Formula apply कर देते हैं। A T square plus twenty five whole square, ये ए पे होल स्क्वायर है लेकिन बी पे होल स्क्वायर नहीं है। बी पे होल स्क्वायर करेंगे तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट हो जाएगा टेन और टी स्क्वायर का हो जाएगा टी, तो हम लिखेंगे टेन टी पे होल स्क्वायर। ठीक है, हमने इसका भी स्क्वायर रूट कर दिया जैसे हमने इसके शुरू में किया था। अब ये हमारा पूरा ए पे होल स्क्वायर हो गया, माइनस बी पे भी होल स्क्वायर हो गया। A square minus B square बराबर होता है A plus B A minus B के, तो हम ए की वैल्यू को ऐसे ही उतार लेते हैं। Two T square plus twenty five, A की वैल्यू हमने ऐसी उतार ली और ये बी की वैल्यू को एक बार हम प्लस से मल्टीप्लाई करके और एक बार माइनस से मल्टीप्लाई करके करेंगे। बी की वैल्यू हमारे पास है टेन टी, इसके साथ कोई साइन नहीं, इसका मतलब है प्लस है, प्लस टेन टी है। प्लस को जब हम प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आ जाएगा प्लस टेन टी। ये हमने कर लिया ए प्लस बी। अब हम लिखेंगे ए माइनस बी। ए की वैल्यू है two T square plus twenty five और बी की वैल्यू को एक बार हम माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, plus minus minus ten T. ये हमारा जो है सॉल्व हो गया। इसको हम अरेंज कर देते हैं। Two T square plus ten T, हमने मिडिल वैल्यू को मिडिल में लिख लिया, plus twenty five, two T square minus ten T plus twenty five. ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन टू का क्वेश्चन फोर है फोर्टी फोर प्लस वन। अब इसके ऊपर भी स्क्वायर रूट हो सकता है, इस पर भी स्क्वायर रूट हो सकता है, हम इसको स्क्वायर रूट कर देते हैं। फोर्टी फोर का हो जाएगा टू टी स्क्वायर का होल स्क्वायर प्लस वन के ऊपर भी हम स्क्वायर कर देंगे। ये हमारे पास हो गया A square plus B square. इसके ऊपर हम स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। Applying formula A plus B whole square will be equals to A square plus two A B plus B square. ठीक है, ये फॉर्मूला हम इस पर अप्लाई करेंगे। ये ए है हमारा, ये बी है, तो जहाँ जहाँ इसके अंदर ए है वहाँ पे हम टू टी स्क्वायर लिख देंगे, जहाँ बी है वहाँ पे हम वन लिख देंगे। ठीक है, अब हमें करना है A square plus two A B plus B square. A square की जगह हम लिखेंगे टू टी स्क्वायर का होल स्क्वायर प्लस टू, हम फॉर्मूले का लिखेंगे ए मल्टीप्लाई बाय बी करना है। ए हमारे पास है टू टी स्क्वायर, बी हमारे पास है वन प्लस वन, यानी बी पे स्क्वायर करेंगे प्लस वन पे होल स्क्वायर, ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। ये हमने इसके ऊपर स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। अब इसकी मिडिल वैल्यू हमारे पास है टू टू ज़ा four T square, four T square इसकी मिडिल वैल्यू है, जबकि इसके पास कोई मिडिल वैल्यू नहीं है, तो इसको हम कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे। प्लस फोर टी स्क्वायर हमारे पास मिडिल वैल्यू आई है, हम लिखेंगे माइनस फोर टी स्क्वायर। हमने इसके अंदर कंप्लीटिंग स्क्वायर करा, फोर टी स्क्वायर को ऐड भी कर दिया और सब्ट्रैक्ट भी कर दिया। ये हम लिख लेते हैं by adding and subtracting four T square. Four T square को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लिया। जब इसका हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर कर दिया है तो इसका फॉर्मूला क्लोज हो जाएगा। हम ये टू टी स्क्वायर लेंगे, ये प्लस लेंगे और ये वन लेंगे और इसका होल स्क्वायर कर देंगे। Two T square plus one पे होल स्क्वायर, ये हो गया A plus B whole square. अब ये हमारे पास जो माइनस फोर टी स्क्वायर है ये हम इसके पास उतार लेते हैं साथ में, ये हो गया माइनस फोर टी स्क्वायर। अब इसके ऊपर हम फार्मूला फाइव अप्लाई करेंगे। किस तरह से हम लिखेंगे two T square plus one whole square minus, इसको भी हम स्क्वायर कर देते हैं। फोर टी स्क्वायर का क्या बन जाएगा टू टी पे होल स्क्वायर। हमने क्या कर दिया A whole square minus B whole square कर दिया, यानी इस पर हमने फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। जब ए पे भी होल स्क्वायर हो बी पे भी होल स्क्वायर हो, उनके बीच में माइनस हो, तो हम क्या करते हैं ए को ऐसे लिखते हैं और बी को एक बार प्लस से और एक बार माइनस से लिख लेते हैं। ए हमारे पास है two T square plus one plus two T, फिर हमने ए प्लस बी कर लिया, ए की वैल्यू हमने पूरी लिखी और बी को हमने एक बार प्लस के साइन से मल्टीप्लाई करके लिख लिया। ये हमने लिख लिया ए प्लस बी। अब हम लिखेंगे ए माइनस बी। ए हमारे पास है two T square plus one और बी हमारे, हमारे पास है two T plus minus minus two T. हमने बी को एक बार प्लस से मल्टीप्लाई करा और एक बार माइनस से मल्टीप्लाई करा। ये हमारा आंसर आ गया। इसको अरेंज कर लेते हैं। Two T square plus two T, हमने मिडिल वैल्यू को मिडिल में लिखा, plus one, two T square minus two T plus one. ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हमने इसको अरेंज भी कर लिया। क्वेश्चन नंबर टू के फोर क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए।
exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे, रिजॉल्व इनटू फैक्टर। इसका क्वेश्चन नंबर 1 देखें, x square plus three x minus ten है। देखिए एक्स पे तो स्क्वायर है तो इसका होल स्क्वायर किया जा सकता है, लेकिन 10 का होल स्क्वायर नहीं किया जा सकता, 10 का स्क्वायर रूट नहीं होता। अगर यहाँ पे 9 होता तो हम 3 का होल स्क्वायर कर सकते थे। ऐसा क्वेश्चन जिसके अंदर एक तरफ तो स्क्वायर कर सकते हैं, हम दूसरी तरफ स्क्वायर नहीं कर सकते, तो उसके अंदर हम स्क्वायर का फॉर्मूला या फार्मूला 2 यूज़ नहीं कर सकते। जब हम इसके अंदर फार्मूला 2 यूज़ नहीं करेंगे तो हमें कंप्लीटिंग स्क्वायर भी इसके अंदर नहीं करना। ऐसा क्वेश्चन जिसको हम एक तरफ तो होल स्क्वायर कर सकते हो लेकिन उसकी दूसरी वैल्यू की तरफ होल स्क्वायर नहीं कर सकते हो, उसके अंदर हम मिडिल टर्म ब्रेक डाउन करते हैं। ठीक है, इन क्वेश्चंस को हम मिडिल टर्म ब्रेक डाउन से करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4 सारे मिडिल टर्म ब्रेक डाउन से होने। मिडिल टर्म ब्रेक डाउन आपने exercise 4.1 में सीखा है, ये आपको आता है, लेकिन ये थोड़े से उसके मुश्किल क्वेश्चंस हैं, लेकिन वही मेथड इसके अंदर यूज़ होगा। अब आप ये सोचेंगे कि इस एक्सरसाइज में तो हम कंप्लीटिंग स्क्वायर कर रहे थे, इसमें बीच में मिडिल टर्म ब्रेक डाउन क्यों आ गया? ये इन्होंने इसके अंदर इसलिए दिया है कि आप ये पहचान सकें कि आपने कौन से क्वेश्चंस के अंदर मिडिल टर्म ब्रेक डाउन करना है, कौन से क्वेश्चंस के अंदर आपने कंप्लीटिंग स्क्वायर करना है, कौन से क्वेश्चन के अंदर आपने फार्मूला 5 अप्लाई करना है। ये सिर्फ इसलिए क्योंकि जब एग्जाम में इसका लॉन्ग क्वेश्चन आपका आता है, लॉन्ग क्वेश्चन में exercise 4.1, 4.2, 4.3, 4.4 और 4.5 इन पांचों एक्सरसाइज से मिला के एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है और इन सब में से एक एक क्वेश्चन होता है। उन क्वेश्चंस को मिक्स करके दिया हुआ होता है। आपको यही पहचानना होता है कि आपने इसमें कौन सा मेथड यूज़ करना है। मैं आपको जैसे जैसे कराती जा रही हूँ वैसे वैसे समझाती जा रही हूँ। इंशाअल्लाह ताला जब हम ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि आपने कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है। ये मैंने आपको बताया कंप्लीटिंग स्क्वायर का फॉर्मूला कब यूज़ करते हैं, और इसमें अब जो हम थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन करेंगे उसके अंदर हम क्यों कंप्लीटिंग स्क्वायर नहीं कर रहे हैं वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। देखिए इसमें ये ए और ये बी की वैल्यू होती है, ए के ऊपर तो होल स्क्वायर हो सकता है, बी पे होल स्क्वायर नहीं हो सकता। इसके तमाम क्वेश्चन में बिल्कुल यही कंडीशन रहेगी। इसके अंदर हम कंप्लीटिंग स्क्वायर नहीं करेंगे बल्कि मिडिल टर्म ब्रेक डाउन करेंगे। तो हम अपना क्वेश्चन नंबर 3 करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 का क्वेश्चन 1 है x square plus three x minus ten. ये जो है ना ये ए है और ये बी है। ए पे तो होल स्क्वायर हो सकता है, बी पे होल स्क्वायर नहीं हो सकता, इसलिए हम इसके अंदर स्क्वायर का फॉर्मूला यूज़ ही नहीं कर सकते। जब स्क्वायर का फॉर्मूला यूज़ नहीं करेंगे कंप्लीटिंग स्क्वायर भी नहीं करेंगे, इसलिए हम इसके ऊपर मिडिल टर्म ब्रेक डाउन का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ 1 है, 10 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, 10 वन ज़ा 10। अब हमारे पास वैल्यू आ गई 10, उस 10 के हम मल्टीपल्स निकालेंगे। 2 मल्टीप्लाई बाय 5 किसके बराबर होता है, 10 के बराबर होता है। तो 10 के मल्टीपल्स क्या हैं, 5 और 2। हमें क्या चाहिए मिडिल वैल्यू, हमें 3 चाहिए। अगर हम 5 में से 2 माइनस कर देंगे हमारे पास आ जाएगा 3। इसका मतलब है ये मिडिल वैल्यू की जगह पे हम क्या लिखेंगे, हम इसके फैक्टर्स लिखेंगे। इस मिडिल वैल्यू थ्री एक्स की जगह पे हम लिखेंगे five x minus two x. ठीक है, देखिए five x minus two x, five x में से टू एक्स निकालेंगे हमारे पास आ जाएगा प्लस थ्री एक्स। हमें प्लस थ्री एक्स चाहिए। प्लस थ्री एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, five x minus two x. ये एक्स स्क्वायर हम ऐसे ही उतार लेंगे और प्लस थ्री एक्स की जगह हम लिखेंगे five x minus two x और ये माइनस टेन ऐसे ही उतार लेंगे।
हमेशा ये ख्याल कीजिएगा कि जब आप प्लस माइनस करें तो जो आपके पास आंसर आ रहा हो उसका साइन इस साइन से मैच होना चाहिए, यहाँ पे इनके नीचे सेम साइन आना चाहिए। अब आप ये समझ लीजिए कि ये दो वैल्यूज़ हो गई हैं अलग अलग, ठीक है। ये x square plus five x है और ये minus two x minus ten है, दोनों को अलग अलग सॉल्व करेंगे। ये है x square plus five x, इन दोनों के पास क्या कॉमन है, इन दोनों के पास सिर्फ एक एक्स कॉमन है। हम एक एक्स कॉमन निकाल लेते हैं। यहाँ पे क्या बच गया, यहाँ पे बच गया एक्स स्क्वायर में से एक एक्स कॉमन गया था, यहाँ बच गया एक एक्स, प्लस का साइन है, ये प्लस का साइन उतारते हैं। फाइव एक्स में से एक एक्स कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया प्लस फाइव, ठीक है। ये हमने इन दोनों को सॉल्व कर लिया। आप इन दोनों को सॉल्व करते हैं, जो यहाँ पे साइन होता है ना, यही साइन हम यहाँ पे उतारते हैं। इन दोनों के पास क्या कॉमन है, यहाँ पे टू एक्स है और यहाँ टेन है। आपको पता है ना टेन के मल्टीपल्स क्या आते हैं, टू मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो इसके पास टू और फाइव है, तो इन दोनों के पास टू कॉमन है, हमने टू कॉमन में निकाल दिया। अब रिमाइंडर लिख लेते हैं। इसके पास देखें टू एक्स में से टू कॉमन में चला गया, इसके पास बच गया एक एक्स, और इसका साइन क्या है माइनस, और यहाँ पे भी है minus, minus minus plus x. अब इसके बाद जो हमें साइन डालना है ना, वो हम इन दोनों के साइन को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस प्लस। अब यहाँ पे देखें टेन की जगह हो गया था five multiply by two, two common में चला गया, यहाँ बच गया सिर्फ फाइव, सही है। इसके अंदर देखें ये चार से दो वैल्यूज बन गई, ये एक टर्म है और ये दूसरी टर्म है। तो आपको पता है ना टर्म्स के बीच में प्लस माइनस होता है, इन दोनों टर्म्स के बीच में माइनस है। अब इन दोनों टर्म्स के अंदर से हम कॉमन निकालेंगे और रिमाइंडर लिख लेंगे। इन दोनों टर्म्स के पास क्या कॉमन है, इसके पास पूरा एक्स प्लस फाइव का ब्रैकेट है, इसके पास भी पूरा एक्स प्लस फाइव का ब्रैकेट है, तो पूरा एक्स प्लस फाइव का ब्रैकेट हमने कॉमन में निकाल दिया। और इसके बाद हम लिखेंगे रिमाइंडर। इसके पास देखें एक्स था और एक्स प्लस फाइव था, एक्स प्लस फाइव का ब्रैकेट तो कॉमन में चला गया, इसके पास बचा सिर्फ एक एक्स। इसी तरह इसके पास देखें सेकंड टर्म के पास एक्स प्लस फाइव कॉमन में चला गया, इसके पास बचा है माइनस टू। हमने कॉमन और रिमाइंडर, पहले कॉमन लिखा और रिमाइंडर को एक साथ लिख दिया, ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री का क्वेश्चन टू है A square B square minus three A B minus ten. अब देखें ये ए है और ये बी है, ए पे तो होल स्क्वायर कर सकते हैं, ये बी के ऊपर होल स्क्वायर नहीं कर सकते, तो इसके ऊपर भी हम स्क्वायर का फॉर्मूला या फार्मूला टू अप्लाई नहीं कर सकते और इसे कंप्लीटिंग स्क्वायर नहीं कर सकते। तो इसको भी मिडिल टर्म ब्रेक डाउन करेंगे। यहाँ ए स्क्वायर बी स्क्वायर से पहले क्या है वन है, टेन वन ज़ा टेन, टेन के मल्टीपल्स निकाल के फिर थ्री ए बी की जगह हमें लिखने हैं। टेन के मल्टीपल्स वही है, फाइव मल्टीप्लाई बाई टू होता है टेन। हमें माइनस थ्री ए बी चाहिए, इसका मतलब है कि अगर हम माइनस फाइव ए बी में से प्लस टू ए बी को माइनस करने तो हमारे पास आ जाएगा माइनस थ्री ए बी, ठीक है। तो हम ये, ये जो रफ वर्क है ना, ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आप पेंसिल से कीजिएगा, उसको रिमूव कर दीजिएगा। और जब आपको करना आ जाता है ना तो इस रफ वर्क की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको बिल्कुल बेसिक भूल गया होता है, हालांकि ये आपने सिक्स सेवन एट क्लास में सीखा हुआ है।
ये सारा मिडिल टर्म ब्रेकडाउन उसमें सिखाते हैं, ठीक है। तो अब माइनस फाइव ए बी में से हम plus two A B minus करेंगे, हमारे पास आ जाएगा माइनस थ्री ए बी। यहाँ पे हम माइनस थ्री ए बी की जगह पे ये minus five A B plus two A B लिख लेंगे। ए स्क्वायर बी स्क्वायर ऐसे ही लिखते हैं और माइनस थ्री ए बी की जगह लिखेंगे minus five A B plus two A B और ये माइनस टेन हम ऐसे ही उतार लेते हैं। देखिए साइन यहाँ वाला मैच होना ज़रूरी होता है, जो साइन यहाँ है वही हमारा इसका सॉल्व करके यहाँ पे आना चाहिए। अब ये हमारे पास चार वैल्यूज़ बन गई, चार वैल्यूज़ को हम दो में डिवाइड करके करेंगे। ये A square minus B square minus five A B को हम एक साथ सॉल्व करेंगे और टू ए बी माइनस टेन को एक साथ सॉल्व करेंगे। इन दोनों में देखते हैं इन दोनों वैल्यूज़ में क्या कॉमन है। इसके पास ए स्क्वायर है, इसके पास एक ए है तो एक ए कॉमन है। इसके पास बी स्क्वायर है, इसके पास एक बी है तो एक बी कॉमन है। ये हमने कॉमन निकाल दिया। इसके पास रिमाइंडर जो बचे वो लिख लेते हैं। ए स्क्वायर बी स्क्वायर में से एक ए बी कॉमन में चला गया, एक ए बी इसके पास रिमाइंडर बचा, ये माइनस उतारेंगे। फाइव ए बी में से ए और बी कॉमन में चला गया, सिर्फ फाइव यहाँ पे बच गया। अब इसमें जो यहाँ पे साइन होता है, यहाँ वाला साइन यहाँ हम उतारते हैं। इन दोनों में कॉमन देखेंगे, टेन का आपको पता है ना, मल्टीपल्स टू फाइव ज़ा टेन होता है, तो टू जो है इन दोनों के पास कॉमन है, टू कॉमन में निकाल लेते हैं, ब्रैकेट बनाएंगे, रिमाइंडर लिखेंगे। प्लस टू ए बी में से टू कॉमन में चला गया, यहाँ ए बी बच गया, ठीक है। Plus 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 minus minus का साइन आएगा, टू फाइव ज़ा टेन होता है, टू कॉमन में चला गया, फाइव बचा, यहाँ पे लिख देंगे हम, रिमाइंडर में फाइव आ गया। अब ये देखिए आप कि ये चार टर्म्स थी, अब ये चार से दो टर्म्स बन गई, एक ये पूरी टर्म है, एक ये पूरी टर्म है। अब इन दोनों टर्म में से कॉमन निकालेंगे और रिमाइंडर लिख लेंगे। इन दोनों टर्म के पास ये पूरा ब्रैकेट कॉमन है, ए बी माइनस फाइव और ए बी माइनस फाइव। ए बी माइनस फाइव इस टर्म में भी है और ए बी माइनस फाइव इसमें भी है, तो ए बी माइनस फाइव हम कॉमन निकाल लेते हैं। अब इस टर्म के पास से ए बी माइनस फाइव कॉमन में चला गया, यहाँ पे बचा सिर्फ एक ए बी। ये वाला प्लस उतारेंगे और इस टर्म को देखेंगे, इस टर्म में से ए बी माइनस फाइव का पूरा ब्रैकेट चला गया, यहाँ बचा प्लस टू। ये हमारा कॉमन और रिमाइंडर हो गया। हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री का क्वेश्चन थ्री है y square plus seven y minus ninety eight. अब यही मसला है इसके अंदर भी, यहाँ पे वाई पे तो स्क्वायर हो सकता है लेकिन नाइन्टी एट का स्क्वायर नहीं हो सकता, इसलिए हम नाइन्टी एट को यहाँ वन से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन्टी एट आएगा। नाइन्टी एट के मल्टीपल्स निकाल लेते हैं। नाइन्टी एट के हम प्राइम फैक्टर्स निकालते हैं, टू फोर ज़ा एट, टू नाइन ज़ा एटीन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और सेवन वन ज़ा सेवन। हमारे पास ये मल्टीपल्स निकले। अब हम इसको इस तरह प्लस माइनस करेंगे कि हमारे पास सेवन वाई आ जाए। देखें two multiply by seven multiply by seven है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय सेवन किसके बराबर आ रहा है, नाइन्टी एट के बराबर आ रहा है। अगर हम फोर्टीन में से सेवन को माइनस कर दें तो हमारे पास सेवन वाई आ जाएगा। तो हम कर सकते हैं फोर्टीन वाई में से माइनस सेवन वाई करेंगे, हमारे पास प्लस सेवन वाई आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पे सेवन वाई की जगह पे क्या लिखेंगे, फोर्टीन माइनस सेवन वाई। देखिए ये मैं आपको फिर बताती हूँ, ये रफ वर्क आपको करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये आप, अ, प्राइम फैक्टर्स निकाल के दिखा दें, लेकिन ये रफ वर्क नहीं कीजिएगा, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रही हूँ। बहुत ईजी होता है, ओरली हो जाता है ये बिल्कुल। वाई स्क्वायर ऐसे लिखेंगे, प्लस सेवन वाई की जगह हम लिखेंगे प्लस फोर्टीन वाई, Minus seven y minus ninety eight. अब ये देखें तीन से चार टर्म्स बन गई। अब इन चार टर्म्स से हम दो टर्म्स में कन्वर्ट करेंगे। इन दोनों को हम एक साथ सॉल्व करेंगे, इन दोनों को एक साथ सॉल्व करेंगे। Y square plus fourteen y में क्या कॉमन है? सिर्फ एक वाई कॉमन है। वाई कॉमन निकाल दिया, वाई स्क्वायर में से वाई कॉमन में चला गया, एक वाई बच गया, प्लस उतारेंगे। फोर्टीन वाई में से वाई कॉमन में चला गया, फोर्टीन बच गया। यहाँ पे दोनों में से देखें क्या कॉमन निकल रहा है। सबसे पहले ये जो साइन है हम ये वाला साइन लिखेंगे माइनस का। अब यहाँ पे सेवन वाई है और ये नाइन्टी एट है। नाइन्टी एट के मल्टीपल्स क्या निकल रहे हैं देखें, फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय सेवन हम लिख सकते हैं ना। यहाँ पे लिखिएगा नहीं आप, मैं आपको सिर्फ लिख के बता रही हूँ, ठीक है। अब इसमें देखें सेवन जो है इसके पास भी है, सेवन इसके पास भी है, तो सेवन कॉमन में निकल जाएगा। इसके बाद रिमाइंडर लिख लेते हैं, माइनस सेवन वाई में से माइनस सेवन कॉमन चला गया, क्या बच गया, minus minus plus y. Minus को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस प्लस, और यहाँ पे फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय सेवन था, नाइन्टी एट की जगह मल्टीपल लिखे ना हमने, फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय सेवन था, सेवन कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया फोर्टीन। अब हमारी ये चार टर्म्स है, ये बन गई दो टर्म्स, एक ये पूरी टर्म है, एक ये टर्म है। इन दोनों टर्म्स में कॉमन क्या है, वाई प्लस फोर्टीन का पूरा ब्रैकेट जो है वो कॉमन है, हमने पूरा ब्रैकेट कॉमन में लिख दिया। और रिमाइंडर लिख लेते हैं हम। देखें इस पूरी टर्म में से वाई प्लस फोर्टीन कॉमन में चला गया, सिर्फ वाई बच गया, और इस पूरी टर्म में से वाई प्लस फोर्टीन कॉमन में चला गया, यहाँ माइनस सेवन बच गया बस। तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ये हमने कॉमन लिखा और ये रिमाइंडर लिख दिया। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास x square y square z square plus two x y z minus twenty four, ठीक है। इसके अंदर भी देखें ट्वेंटी फोर के ऊपर स्क्वायर नहीं किया जा सकता, इसलिए इसके ऊपर भी स्क्वायर का फॉर्मूला नहीं लगा सकते, इसलिए हम ट्वेंटी फोर को यहाँ वन से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के प्राइम फैक्टर्स निकाल लेंगे, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, सेवन वन ज़ा नो सॉरी टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स और थ्री वन ज़ा three. Two multiply by two multiply by two multiply by three कितना आ रहा है, ट्वेंटी फोर आ रहा है। हम टू को टू से मल्टीप्लाई करें फोर आ जाएगा, और थ्री को टू से मल्टीप्लाई करें सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अगर हम सिक्स में से फोर को माइनस कर देंगे तो हमारे पास टू आ जाएगा। तो हमें क्या करना चाहिए, हम करेंगे plus six x y z में से माइनस कर देंगे फोर एक्स वाई जेड को, हमारे पास आ जाएगा टू एक्स वाई जेड। यहाँ पे टू एक्स वाई जेड की जगह हम लिखेंगे plus six x y z minus four x y z. लिख लेते हैं हम x square y square z square plus two x y z की जगह हमें लिखना है six x y z minus four x y z और ये माइनस ट्वेंटी फोर ऐसे ही उतार लिया। तीन टर्म से चार टर्म में कन्वर्ट हो गया। अब इन फोर टर्म से हम टू टर्म्स में कन्वर्ट करेंगे। इन दोनों में कॉमन देखते हैं, इन दोनों के पास क्या है, इसके पास x square y square z square है, इसके पास सिर्फ एक, एक एक्स वाई और जेड है, तो एक एक्स वाई और जेड कॉमन निकल आएगा। इसके पास क्या बच गया, इसके पास x square y square z square था, उसमें से एक एक्स वाई जेड चला गया तो यहाँ बच गया एक एक्स वाई जेड। ये वाला प्लस का साइन उतारेंगे, सिक्स एक्स वाई जेड में से एक्स वाई जेड कॉमन में चला गया, ये दो, ये तीनों चले गए, इसके बाद सिर्फ सिक्स बच गया। ये वाला जो साइन होता है हम यहाँ पे ये साइन ऐसे ही उतारते हैं। अब इसको देखें, इसके पास है फोर एक्स वाई जेड, इसके पास है ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर होता है। ट्वेंटी फोर की जगह हम मल्टीपल्स क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। तो फोर इसका हमारा कॉमन में निकल जाएगा, यहाँ बच जाएगा एक्स वाई जेड और माइनस माइनस प्लस, माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस आ जाएगा। ट्वेंटी फोर में से फोर तो कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया सिर्फ सिक्स, ठीक है। अब ये हमारी फोर टर्म से टू टर्म्स में कन्वर्ट हो गया। अब इन दोनों टर्म्स के अंदर कॉमन निकालेंगे और रिमाइंडर लिखेंगे। इन दोनों टर्म्स के पास ये पूरा ब्रैकेट कॉमन है, एक्स वाई जेड प्लस सिक्स का पूरा bracket x Y Z plus six का हमने कॉमन निकाल दिया। अब रिमाइंडर को एक साथ लिख देंगे। इसके पास, इस पूरे के पास जो है ये ब्रैकेट कॉमन में चला गया, सिर्फ एक्स वाई जेड बच गया, और इस टर्म में ये पूरा ब्रैकेट कॉमन में चला गया, सिर्फ माइनस फोर बच गया। ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ये हमने लिखे कॉमन और ये लिखे रिमाइंडर्स। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री के फोर क्वेश्चन से हमने फोर क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। क्वेश्चन नंबर फोर का क्वेश्चन वन है nine y square plus twenty one y z minus eight z square. अब यहाँ पे देखिए नाइन वाई स्क्वायर का तो स्क्वायर रूट हो सकता है थ्री वाई का होल स्क्वायर, लेकिन एट जेड स्क्वायर में से एट के ऊपर स्क्वायर रूट नहीं हो सकता। एट को हम स्क्वायर के फॉर्म में नहीं लिख सकते, इसलिए हम इसके अंदर ना ही स्क्वायर का फॉर्मूला यूज करेंगे, ना ही हम कंप्लीटिंग स्क्वायर करेंगे, बल्कि हम मिडिल टर्म ब्रेक डाउन करेंगे। देखिए यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे ट्वेंटी वन है, यहाँ पे एट है, इनमें से कुछ कॉमन नहीं निकल सकता, इसलिए हम इसको कॉमन नहीं निकालेंगे, वरना अगर इसमें कुछ कॉमन निकल रहा हो तो हम कॉमन निकाल देते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ कॉमन नहीं निकल रहा। कोएफिशिएंट किसे कहते हैं आपको पता है ना कि इस वेरिएबल के साथ जो भी अदद होता है उसे कहते हैं कोएफिशिएंट। तो इस वेरिएबल के साथ कोएफिशिएंट एट है और इसके साथ जो है वाई स्क्वायर के साथ जो कोएफिशिएंट है वो है नाइन। दोनों के कोएफिशिएंट को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। नाइन मल्टीप्लाई बाय एट कितना हो जाएगा, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू। अब इस सेवेंटी टू के प्राइम फैक्टर्स निकाल लेंगे हम। टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री वन ज़ा थ्री। ये हमने इसके प्राइम फैक्टर्स निकाल लिए। इसको हम लिख लेते हैं two multiply by two multiply by two multiply by three multiply by three, किसके बराबर आ रहा है थ्री मल्टीप्लाई, ये इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी टू आएगा। देखिए हमें यहाँ पे मिडिल वैल्यू चाहिए ट्वेंटी वन, तो अगर हम इसको टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर करते हैं और ये जो थ्री बचा है उसमें से ट्वेंटी फोर में से ये थ्री माइनस कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी वन। तो हम यहाँ पे ट्वेंटी वन की जगह पे ट्वेंटी फोर माइनस थ्री लिखेंगे। हम लिखेंगे plus twenty four y z और माइनस थ्री वाई जेड, इससे हमारा आ जाएगा plus twenty one y z. तो नाइन वाई स्क्वायर हम ऐसे ही लिख लेते हैं अभी, और plus twenty one y z की जगह हम लिखेंगे ये जो हमने अभी इसके प्राइम फैक्टर्स निकाले, plus twenty four y z Minus three y z minus eight z square. ये थ्री टर्म्स ही थ्री से फोर टर्म्स में कन्वर्ट हो गई। अब हम इन दो टर्म्स को एक साथ सॉल्व करेंगे और इन दोनों को एक साथ सॉल्व करेंगे। Nine y square plus twenty four y z में से कॉमन क्या निकल रहा है, ये अगर हम इसके मल्टीपल्स लिखें तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर होता है। तो इन दोनों के पास क्या कॉमन है, इन दोनों के पास थ्री और इसके पास वाई स्क्वायर है, इसके पास एक वाई है, तो थ्री वाई इनके पास से कॉमन निकल रहा है। हम लिख लेते हैं थ्री वाई हमने कॉमन निकाल दिया। ब्रैकेट बना के हम लिखेंगे रिमाइंडर, इन दोनों के पास जो रिमाइंडर बचे हैं वो लिखेंगे। नाइन वाई स्क्वायर में से थ्री वाई कॉमन में चला गया, इसके पास बचा एक थ्री और एक वाई, तो हम थ्री वाई इसका रिमाइंडर लिख लेते हैं। ये वाला प्लस उतारेंगे, इसके पास था three multiply by eight y z, इसमें से थ्री और वाई कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया एट और जेड, तो यहाँ हम लिख लेते हैं प्लस एट जेड। अब इन दोनों के दरमियान कॉमन और रिमाइंडर लिखते हैं। ये वाला जो साइन है माइनस का, ये हम नीचे लेंगे और इसके अंदर देखें थ्री है, इसके पास एट है, थ्री और एट में कुछ भी कॉमन नहीं निकल सकता। वाई जेड है और यहाँ पे जेड स्क्वायर है, तो एक जेड इसके पास भी है, एक जेड इसके पास भी है, तो सिर्फ एक जेड कॉमन में निकल जाएगा। माइनस माइनस प्लस, अब इसमें से थ्री वाई जेड में से जेड कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया three y minus minus plus, plus three y, और इस माइनस को इस माइनस से मल्टीप्लाई करें, माइनस माइनस प्लस, और यहाँ पे एट जेड स्क्वायर में से एक जेड कॉमन में गया तो यहाँ बच गया एट और वन जेड बच गया। ठीक है, अब ये फोर टर्म से टू टर्म्स में कन्वर्ट हो गई। ये पूरी एक टर्म है, ये दूसरी एक टर्म है। इन दोनों टर्म्स में से कॉमन और रिमाइंडर लिखते हैं। इन दोनों टर्म्स के पास ये पूरा bracket three y plus eight z common है, इसके पास भी ये पूरा ब्रैकेट है, इसके पास भी ये पूरा ब्रैकेट है। इन दोनों के पास जो कॉमन ब्रैकेट है इसको हम एक बार लिख लेते हैं, three y plus eight z, हमने दोनों का कॉमन लिख दिया। अब इसके बाद हम लिखेंगे रिमाइंडर। इस पूरी टर्म में से ये पूरा ब्रैकेट कॉमन में चला गया, इसके पास बच गया थ्री वाई, इसका रिमाइंडर लिख लेते हैं। और इस पूरी टर्म में से ये पूरा ब्रैकेट कॉमन में चला गया, इसके पास बच गया ये माइनस जेड। ठीक है, ये हमने कॉमन और रिमाइंडर लिख दिए। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का क्वेश्चन वन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर का क्वेश्चन टू है forty two x square minus eight x minus two. इन तीनों के कोएफिशिएंट को देखें, एक कोएफिशिएंट है फोर्टी टू, ये है एट और ये है टू। इनके पास देखिए कॉमन निकाल सकते हैं इसके अंदर से, तो हम चाहें तो इसके फर्स्ट स्टेप पर ही इसे कॉमन निकाल के और फिर सॉल्व कर सकते हैं। इसको हम दो तरह कर सकते हैं, एक तो हम इसको इसी तरह सॉल्व कर लें और जो आखिर में आंसर आए उसमें से कॉमन निकाल दें। दूसरा तरीका क्या है कि हम इसके फर्स्ट स्टेप पर ही इसमें से कॉमन निकाल दें। मैं इसको आपको फर्स्ट स्टेप पे कॉमन निकाल के करके दिखाऊंगी, वो ज़्यादा बेहतर तरीका है। देखिए फोर्टी टू के अगर हम मल्टीपल्स देखें तो हमारे पास आएगा two multiply by twenty one, two को हम ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करें फोर्टी टू आएगा। इसी तरह हम एट के मल्टीपल लिखते हैं टू फोर ज़ा एट, और टू के मल्टीपल्स तो टू वन ज़ा टू होंगे। तो इन तीनों के पास क्या कॉमन है, इन तीनों के पास कोएफिशिएंट टू कॉमन है।
टू को कॉमन निकाल देते हैं और यहाँ ब्रैकेट दे देते हैं। अब यहाँ पे देखें क्या बच गया, उनको एक साथ लिख लेते हैं। यहाँ पे टू कॉमन में गया, यहाँ बच गया twenty one x square minus, यहाँ पे टू कॉमन में गया, यहाँ बच गया फोर और एक्स, फोर एक्स, यहाँ पे माइनस, ये माइनस उतारेंगे, यहाँ पे देखें सिर्फ टू था तो टू कॉमन में चला गया, यहाँ पे बच गया सिर्फ वन, ठीक है। अब ये जो हमारा क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन है, इसको हम सॉल्व करेंगे। ये टू को ऐसे ही साइड में रखेंगे, ठीक है, टू को ऐसे ही साइड में रखेंगे और इन दोनों को सॉल्व करेंगे। अब इसका कोएफिशिएंट देखें, इसके कोएफिशिएंट है ट्वेंटी वन और ये कोएफिशिएंट है वन। ट्वेंटी वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन ही आएगा। अब ट्वेंटी वन के हमें प्राइम फैक्टर्स निकालने हैं और उसको प्लस माइनस, उसके प्राइम फैक्टर्स को प्लस माइनस करके फोर एक्स लेकर आना है। ट्वेंटी वन के आपको मल्टीपल्स पता है ना, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है, या समझ लें थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है, एक ही बात है। तो अगर हम सेवन में से थ्री को माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। अगर हम माइनस सेवन में से प्लस थ्री को माइनस करें हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस फोर। हमें माइनस फोर एक्स चाहिए, तो माइनस फोर एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, minus seven x plus three x, middle term break down कर देंगे। ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर ऐसे लिखेंगे, माइनस फोर एक्स की जगह हम लिखेंगे minus seven x plus three x minus one. ये हमने थ्री टर्म से फोर टर्म्स बना दिए। तो अब इन दोनों टर्म्स में से कॉमन और रिमाइंडर लिखेंगे और इन दोनों टर्म्स का भी कॉमन और रिमाइंडर लिखेंगे। टू को हम यहाँ पे साइड में ऐसे ही रखेंगे, ठीक है। इन दोनों में कॉमन क्या निकल रहा है, ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे सेवन एक्स है। तो आपको पता है ना ट्वेंटी वन का मल्टीपल लिखें तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है और यहाँ सेवन वन ज़ा सेवन होगा। इन दोनों के पास सेवन कॉमन है, इसके पास है एक्स स्क्वायर और इसके पास है एक एक्स, तो एक एक्स भी कॉमन है। इसके बाद हमने ये इन दोनों के कॉमन लिख लिए। अब इन दोनों के रिमाइंडर एक साथ लिखते हैं। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर में से सेवन एक्स कॉमन चला गया, यहाँ बच गया थ्री और एक एक्स, थ्री एक्स इसमें बच गया। ये माइनस उतारेंगे, सेवन एक्स में से सेवन एक्स ही कॉमन में चला गया, यहाँ क्या बच गया, सिर्फ वन, ठीक है। इसके कॉमन और रिमाइंडर हमने लिख दिए। अब इन दोनों को देखें, ये है प्लस थ्री एक्स, ये है माइनस वन, कुछ भी कॉमन नहीं, हम लिखेंगे प्लस वन। यहाँ का साइन हम जो होता है ना, ये वाला साइन हम यहाँ लिखते हैं, प्लस वन हमने कॉमन में लिख दिया। रिमाइंडर क्या बचा इसके पास, वही थ्री एक्स माइनस वन इसका रिमाइंडर बच गया, क्योंकि सिर्फ वन ही तो गया ना कॉमन में, ठीक है। अब ये हमारी देखें चार टर्म्स थी, चार से ये दो टर्म्स बन गई। अब इन दोनों के दरमियान जो चीज़ कॉमन है वो एक बार लिख लेंगे और रिमाइंडर्स को एक साथ लिख देंगे। फर्स्ट टर्म में भी थ्री एक्स माइनस वन है और इस सेकंड टर्म में भी थ्री एक्स माइनस वन है। दोनों के पास क्या कॉमन है, ये पूरा ब्रैकेट कॉमन है थ्री एक्स माइनस वन का, कॉमन लिख देते हैं। इन दोनों के पास जो रिमाइंडर बचे उनको एक साथ लिख लेते हैं। इसके पास रिमाइंडर क्या बचा, थ्री एक्स माइनस वन का ये पूरा ब्रैकेट कॉमन में गया, ये सिर्फ सेवन एक्स बच गया। ये वाला प्लस उतारते हैं, इसके पास से थ्री एक्स माइनस वन का ब्रैकेट चला गया, यहाँ बच गया सिर्फ वन।
ये हमारे पास हो गए कॉमन और रिमाइंडर। अब इसको हम दोबारा लिख लेते हैं, two seven x plus one three x minus one. तो मैंने अरेंज करके लिखा है और ये कर्ली ब्रैकेट की अब ज़रूरत नहीं है, उसको हमने रिमूव कर दिया। ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व हो गया। इसमें फर्स्ट स्टेप पर ही कॉमन निकाल लिया, इससे काफ़ी ईजी हो गया। अगर आप कॉमन नहीं निकालेंगे तो थोड़ी सी मुश्किल वैल्यू होगी, लेकिन वो भी सॉल्व हो जाएगा। मैं आपको इसको बगैर कॉमन निकाले भी सॉल्व करके दिखा देती हूँ, क्योंकि कुछ स्कूल्स में बगैर कॉमन निकाले भी कराते हैं, फिर स्टूडेंट्स कहते हैं आपने गलत कराया था। देखें एक ही सवाल के कई मेथड होते हैं, मैं आपको तमाम मेथड एक साथ नहीं सिखा सकती, जो मुझे सबसे बेहतर लगता है मैं वो मेथड आपको सिखा देती हूँ। अगर हम बगैर कॉमन निकाले इस क्वेश्चन को करेंगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ कोएफिशिएंट है फोर्टी टू और यहाँ कोएफिशिएंट है टू। इस फोर्टी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, forty two multiply by two will be equals to eighty four. तो अब हम एटी फोर के यहाँ पे प्राइम फैक्टर्स निकालेंगे। टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन और सेवन वन ज़ा सेवन। अब ये हमारे पास वैल्यूज़ आई हैं, लेते हैं two multiply by two multiply by three multiply by seven, इनको करते हैं तो एटी फोर आता है हमारे पास। इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो एटी फोर आएगा। इसकी हम थोड़ी सी तरतीब चेंज करेंगे, टू को सेवन से मल्टीप्लाई करें, टू सेवन ज़ा क्या आ जाएगा फोर्टीन, और थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स आ जाएगा। टू सेवन ज़ा फोर्टीन लिखते हैं और थ्री टू ज़ा सिक्स लिखते हैं। फोर्टीन में से अगर हम सिक्स को माइनस करेंगे हमारे पास एट आ जाएगा, ठीक है। माइनस फोर्टीन में से प्लस सिक्स माइनस करेंगे हमारे पास आ जाएगा माइनस एट। हमें यहाँ पे माइनस एट ही चाहिए ना, तो हम माइनस एट की जगह क्या लिखेंगे, माइनस फोर्टीन प्लस सिक्स। तो कर लेते हैं इसको हम forty two x square minus fourteen x plus six x. हमें देखें जो यहाँ पे साइन होता है ना वही हमें यहाँ साइन लाना होता है, इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा साइन चेंज करते हैं कि पहले किसको लिखना है ये हम इसको देख के डिसाइड करते हैं। अच्छा, ये हमने एट एक्स की जगह minus fourteen x plus six x लिख लिया और ये माइनस टू हम ऐसे ही उतार लेते हैं। अब इन तीन टर्म्स की फोर टर्म्स बन गई, इन दोनों टर्म्स का कॉमन रिमाइंडर लिखेंगे, इन दोनों टर्म्स का कॉमन रिमाइंडर लिखेंगे। अब देखें फोर्टी टू और फोर्टीन, फोर्टीन को जब हम थ्री से मल्टीप्लाई करें फोर्टी टू आता है, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, टू थ्री ज़ा सिक्स और टू वन ज़ा टू। इसमें हम कॉमन निकालते हैं। Forty two x square minus fourteen x में से क्या कॉमन निकलेगा, फोर्टीन दोनों के पास कॉमन है, फोर्टीन और एक एक्स, इसके पास एक्स स्क्वायर है, इसके पास एक एक्स है, तो एक एक्स भी कॉमन है, ये इनका कॉमन निकल गया। रिमाइंडर क्या बचा, फोर्टी टू एक्स स्क्वायर में से फोर्टीन एक्स चला गया, यहाँ बच गया थ्री और एक एक्स बच गया, थ्री एक्स। ये वाला साइन उतारेंगे माइनस का, फोर्टीन एक्स में से फोर्टीन एक्स कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया सिर्फ वन। ये वाला प्लस का साइन उतारेंगे और इन दोनों में से कॉमन निकालेंगे, सिक्स एक्स माइनस टू में से इसके पास है सिक्स एक्स, इन दोनों के पास टू कॉमन है, प्लस टू कॉमन में निकल आएगा, सिक्स एक्स में से टू कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया थ्री और एक्स, प्लस माइनस माइनस, यहाँ पे था सिर्फ टू, टू कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया सिर्फ वन।
तो हमारे पास three x minus one remainder हो गया। अब ये जो फोर टर्म्स हैं ये बन गई टू टर्म्स, एक ये पूरी टर्म है, एक ये दूसरी टर्म है, ये फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म है। इन दोनों में से कॉमन और रिमाइंडर लिख लेते हैं। इस पूरी टर्म के पास थ्री एक्स माइनस वन का पूरा ब्रैकेट है और इसके पास भी थ्री एक्स माइनस वन का पूरा ब्रैकेट है। ये पूरा ब्रैकेट हम कॉमन में निकाल देते हैं। थ्री एक्स माइनस वन का ब्रैकेट कॉमन में चला गया। अब यहाँ पे क्या बचा, यहाँ बच गया फोर्टीन एक्स, यहाँ बच गया प्लस टू। इन दोनों को हम रिमाइंडर्स को एक साथ लिख लेते हैं। फोर्टीन एक्स प्लस टू हमने रिमाइंडर लिख लिया। थ्री एक्स माइनस वन को यहीं रखते हैं ऐसे ही। इन दोनों में से देखें अभी कॉमन निकल रहा है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन होता है तो टू कॉमन निकाल देंगे। यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा सेवन एक्स और यहाँ क्या, क्योंकि प्लस टू में से टू कॉमन में चला गया, यहाँ बच गया वन। तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसको थोड़ा अरेंज कर लेते हैं हम, प्लस वाली वैल्यूज को पहले लिख लेते हैं। Two seven x plus one और थ्री एक्स माइनस वन, इस ब्रैकेट को बाद में लिख दिया, इस ब्रैकेट को पूरे को पहले लिख दिया। ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर टू का मैंने सेकंड मेथड भी सिखा दिया। दोनों में से आपके स्कूल में जो मेथड कराए हो आप उसको फॉलो कर लीजिएगा, या आपको जो इजी लगे वो कर लें, दोनों ही बिल्कुल करेक्ट मेथड हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का क्वेश्चन थ्री है, four x square plus twelve x plus five. अब इसके अंदर भी देख लीजिए, फोर एक्स स्क्वायर को तो आप स्क्वायर कर सकते हैं लेकिन फाइव का नहीं कर सकते, तो इसके अंदर हम मिडिल टर्म ब्रेक डाउन करेंगे। कोएफिशिएंट क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर के साथ है फोर और यहाँ पर है फाइव। फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी के प्राइम फैक्टर्स निकालते हैं, टू वन ज़ा टू, जीरो का जीरो, टू फाइव ज़ा टेन और फाइव वन ज़ा five. Two multiply by two multiply by five जो है टेन, ट्वेंटी के बराबर आता है। हमें ट्वेल्व चाहिए, अगर हम टू को ऐसे ही रहने दें और फाइव को टू से मल्टीप्लाई करें, फाइव टू ज़ा टेन, टेन में टू को प्लस करेंगे हमारे पास क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। तो हम ट्वेल्व एक्स की जगह क्या लिखेंगे, ten x plus two x. Four x square, twelve x की जगह हम क्या लिखेंगे, plus ten x plus two x और ये प्लस फाइव ऐसे ही उतार लेंगे। अब ये थ्री टर्म्स से फोर टर्म्स बन गई, फोर से अब हम टू टर्म्स बनाएंगे। इन दोनों टर्म्स को हम सॉल्व करेंगे। इन दोनों के पास क्या कॉमन है, फोर के मल्टीपल्स होते हैं टू टू ज़ा फोर, टेन के होते हैं टू फाइव ज़ा टेन। इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों के पास टू कॉमन है और एक्स स्क्वायर इसके पास है, इसके पास है एक एक्स, तो एक एक्स भी कॉमन है, तो टू और एक एक्स कॉमन निकाल लेते हैं और इनके पास से जो रिमाइंडर है वो लिख लेते हैं। फोर एक्स स्क्वायर में से टू एक्स कॉमन गया, क्या बच गया, टू एक्स बच गया। ये वाला प्लस का साइन उतारेंगे। टेन एक्स में से टू एक्स चला गया, सिर्फ फाइव बच गया। यहाँ के जो प्लस का साइन है ये उतार लेते हैं। इन दोनों के पास कुछ भी कॉमन नहीं है तो हम वन लिख देंगे। जब हम ये मिडिल टर्म ब्रेक डाउन कर रहे होते हैं ना, तो जब कॉमन नहीं होता हम वन लेते हैं, जीरो नहीं लेते, ठीक है। अब क्योंकि टू एक्स प्लस फाइव में से सिर्फ वन कॉमन गया तो ये पूरा टू एक्स प्लस फाइव इसका रिमाइंडर हो जाएगा। अब ये जो है हमारी टू टर्म्स बन गई, ये फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म है। इन दोनों टर्म्स के अंदर कॉमन और रिमाइंडर देखते हैं। फर्स्ट टर्म के पास टू एक्स प्लस फाइव का पूरा ब्रैकेट है और सेकंड टर्म के पास भी टू एक्स प्लस फाइव का पूरा ब्रैकेट है, तो टू एक्स प्लस फाइव का पूरा ब्रैकेट हम कॉमन में निकाल देते हैं।
अब इस टर्म के पास से टू एक्स प्लस फाइव का ब्रैकेट कॉमन में चला गया, इसके पास बचा सिर्फ टू एक्स, इसका टू एक्स लिखते हैं। और सेकंड टर्म में टू एक्स प्लस फाइव का ब्रैकेट चला गया, इसके पास बचा सिर्फ प्लस वन, तो प्लस वन लिख देते हैं। ये हमारा क्वेश्चन जो है सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 हमारे पास है three x square minus thirty eight x y minus thirteen Y square. इसके अंदर भी पहले देखते थे अगर कुछ कॉमन निकल सकता है तो, अ, नहीं, यहाँ पे भी कॉमन नहीं निकल सकता, इसलिए हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे कोएफिशिएंट है 3 और इसके पास कोएफिशिएंट है 13। 13 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन, तो हमें 39 के प्राइम फैक्टर्स निकालने होंगे। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, तो इसके प्राइम फैक्टर्स भी 13 मल्टीप्लाई बाय 3 निकलेंगे। अगर हम इसके मल्टीपल्स लिखते हैं तो ये आएंगे 3 मल्टीप्लाई बाय 13, और अगर हम ये 1 भी लिख लें, ठीक है, इस 1 को भी लिख लेते हैं, तो ये आ जाएगा हमारे पास 39। इसको अब हम कैसे सॉल्व करेंगे, 13 को 3 से मल्टीप्लाई करें 39 आ जाएगा। 39 में से हम ये 1 को माइनस कर दें, हमारे पास 38 आ जाएगा। देखिए कितना डिफरेंट है। इस क्वेश्चन में बच्चे यही कंफ्यूज होते हैं कि जो है इस 1 को भी इसमें यूज़ करना पड़ता है। अगर आप इस 1 को यूज़ नहीं करेंगे ये सॉल्व ही नहीं होगा। इसमें जब हमने प्राइम फैक्टर्स लिखे ना, हमने 3, 13 और ये 1 भी लिखा है। 13 को 3 से मल्टीप्लाई करा 39 आया, उसमें से हम ये 1 माइनस करेंगे 38 आ जाएगा। हमें 38 ही मिडिल वैल्यू चाहिए, तो हम इसको लिख लेते हैं। अब three x square minus thirty eight x y की जगह हम क्या लिखेंगे, minus thirty nine x y और प्लस वन एक्स वाई, ठीक है, 39 और 1 माइनस थर्टीन वाई स्क्वायर को ऐसे ही उतार लेते हैं। अब इन दोनों का कॉमन रिमाइंडर लिखेंगे और इन दोनों का कॉमन रिमाइंडर लिख लेंगे। इसमें एक हम मल्टीपल लिख लेते हैं पहले, थ्री वन ज़ा थ्री और 3 को हम किससे मल्टीप्लाई करें, 39 आएगा। 3 multiply by 13 will be equal to 39। दोनों में से कॉमन लिख लेते हैं। इसके पास थ्री एक्स स्क्वायर है, इसके पास है थर्टी नाइन एक्स वाई, तो 3 इन दोनों के पास कॉमन है और एक एक्स भी कॉमन है। थ्री एक्स कॉमन निकाल देते हैं। इसके पास क्या बच गया, थ्री एक्स स्क्वायर में से थ्री एक्स कॉमन गया, इसके पास सिर्फ एक एक्स बच गया। ये माइनस का साइन ऐसे ही उतारेंगे। थर्टी नाइन एक्स वाई में से थ्री एक्स कॉमन में चला गया, थर्टीन वाई बच गया, थर्टीन वाई हम लिख देते हैं। अब इसमें देखिए क्या कॉमन है, पहले तो ये वाला प्लस का साइन उतारेंगे। इन दोनों के पास सिर्फ एक वाई कॉमन है, ये एक्स वाई है, ये थर्टीन वाई है ना, तो एक वाई कॉमन निकलेगा। अब इसके रिमाइंडर लिखते हैं, प्लस एक्स वाई में से वाई कॉमन चला गया, यहाँ क्या बच गया, प्लस एक्स। इन दोनों साइंस को मल्टीप्लाई करेंगे, plus minus minus, thirteen Y square में से एक वाई चला गया तो सिर्फ थर्टीन वाई इसका रिमाइंडर हो गया। अब ये देखिए 4 से 2 टर्म्स बन गई। अब इन दोनों टर्म्स में हम देखेंगे कॉमन और रिमाइंडर। एक्स माइनस थर्टीन वाई का पूरा ब्रैकेट इसके पास भी है और एक्स माइनस थर्टीन वाई इसके पास भी है, तो एक्स माइनस थर्टीन वाई का पूरा ब्रैकेट कॉमन में लिख देते हैं और रिमाइंडर एक साथ लिख देंगे। इस पूरी टर्म में से x minus thirteen y common में चला गया, सिर्फ थ्री एक्स बचा, और इस पूरी टर्म में से x minus thirteen y common में चला गया, प्लस वाई बचा।
ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। हमारे क्वेश्चन नंबर 4 का फोर्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। इसके साथ ही हमारी exercise 4.2 कंप्लीट हो गई। मैंने आपको इस एक्सरसाइज के तमाम क्वेश्चंस करवा दिए हैं और ये एक्सरसाइज मैंने आपको नई अपडेटेड बुक से कराई है। इंशाअल्लाह ताला मैं आपको बहुत जल्द इसकी एक्सरसाइज 4.3 भी करवा दूंगी। अगर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स की कोई भी क्वेश्चन का आंसर देखना हो तो आप इन सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट में देख लिया कीजिए। हर सब्जेक्ट की अलग प्लेलिस्ट है। आप अपने सब्जेक्ट के हिसाब से प्लेलिस्ट में विजिट करेंगे तो आपको बहुत आसानी से अपने क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। अल्लाह हाफिज़।